हेलो फ्रेंड्स, आप सभी का स्वागत है आपके अपने यूट्यूब चैनल पे। आज की वीडियो में हम बात करने वाले हैं आपके सामने आज आपके पास ये कह लीजिए कि आपके पास ऑल सब्जेक्ट हम देखने वाले, साइकोलॉजी सेक्शन भी इसमें इंक्लूड रहेगा। आज के जो मॉक टेस्ट आपके लिए मैं सॉल्व कर रहा हूँ, हंड्रेड क्वेश्चन है, जिसके पास टाइम है वही आपके जो है इसको ज्वाइन करना, बाकी जो है लंबा रहने वाला है थोड़ा सा, और क्योंकि एग्ज़ाम आपके नज़दीक आने वाला है तो आपको सेल्फ इवेल्युएशन का मौका मिलेगा। हालांकि मैंने बहुत बार ये आपके दिया है ऑनलाइन क्लासेस में, तो उसके बावजूद कुछ एक स्टूडेंट आपके यूट्यूब के हैं जो कि आपके पास या तो लेट जुड़ पाए या जिन्हें नहीं पता लगा कि कैसे ये मॉक टेस्ट आपके देना था। तो इसको मैं सॉल्व करने वाला हूँ विद ऑप्शन, तो आपके हंड्रेड क्वेश्चन का रहेगा। आप जो इसमें अपने साथ में क्या करना, नोटबुक और पेन आप ले लेना साथ में। कुछ एक पॉइंट आपके एक्स्ट्रा में बताने वाला हूँ, उसको आप जो है साथ साथ नोट डाउन करेंगे, पहली बात। दूसरी बात ये है कि जो आप जो अपने जो मिलान कर लेना कि कितने क्वेश्चन आपके इसमें सही हो पाते हैं। अगर आपका स्कोर इसमें सेवेंटी प्लस रहा तो निस्संदेह आपकी तैयारी इतनी बेहतर है कि आपको सिर्फ रिवीजन पे ध्यान देने की ज़रूरत है, क्योंकि अब आपके पास समय जो है सिर्फ आपके रिवीजन का रह गया है। तो स्टार्ट करेंगे। आज का आपके पास पहला प्रश्न हम देख लेंगे। पहला प्रश्न जो आपके पास स्क्रीन पे रहेगा ये आपके पास साइकोलॉजी सेक्शन से है, और पहला प्रश्न आपके पास क्या है, in Pavlov experiment the dog salivation triggered by the sound of the bell was considered to be. अब देखिए यहाँ पे एक्सपेरिमेंट जो था, इवान पेवलोव का एक एक्सपेरिमेंट है जो कि डॉग के ऊपर आपके किया गया। अगर मैं बात करूँ तो किस आपके पास कंडीशनिंग से संबंधित था, क्लासिकल कंडीशनिंग से आपके पास ये संबंधित देखने को मिला। तो क्लासिकल कंडीशनिंग से पहला क्वेश्चन आपके पास यहाँ पे देखने को मिलता है। तो क्लासिकल कंडीशनिंग से पहला प्रश्न है। अब आपने बताना है कि इसमें से सही आपके पास कौन सा होगा। अनकंडीशनल स्टिमुलस था, अनकंडीशनल रिस्पॉन्स था, कंडीशनल स्टिमुलस था, या फिर आपके पास कंडीशनल रिस्पॉन्स यहाँ पे देखने को मिला। तो आपके पास क्या होगा ये आपने बताना है। सही ऑप्शन आपके पास यहाँ पे सभी दिए गए, इसमें से आपके पास एक ऑप्शन सही है, बाकी आपके गलत है। थोड़ा सा समझा भी देता हूँ जिन्होंने नहीं पढ़ी आपकी क्लासिकल कंडीशनिंग थ्योरी। क्या बात की गई है कि डॉग का जो सेलिवेशन है जो कि ट्रिगर्ड होता है आपके पास sound of the bell, bell के साथ इसकी जो कंडीशनिंग की गई तो ये किस तरह का कंडीशन था, ये अनकंडीशनल तो नहीं था, तो कंडीशनल स्टिमुलस था फूड प्लस बेल। तो बेल के साथ जो कंडीशनिंग हुई है ये आपके पास क्या रहेगा, यानी कि आपके पास ऑप्शन जिसमें सी दिया था कंडीशनल स्टिमुलस, ये आपके पास यहाँ पे राइट हो जाना था। ठीक है, तो पहले का जिसने भी आपके पास यहाँ पे ऑप्शन जो सी था इसको आपके जो है लगाया है, बिल्कुल आपके पास ठीक है, और आपको एक नंबर यहाँ पे निसंदेह मिल जाएगा इसका। अगला प्रश्न आपके पास है, in the classical conditioning UCR and CR. आपने बताना है जो क्लासिकल कंडीशनिंग थ्योरी है, जैसे कि आपके हमने पढ़ लिया है क्लासिकल कंडीशनिंग थ्योरी के बारे में, हमने ऑलरेडी मैंने वीडियो भी डाली है, अगर आपने नहीं देखी है तो साइकोलॉजी के अलग से वीडियो उसमें जाकर देख लेना। ज़्यादा समय नहीं दूंगा आपको, दो तीन चार सेकंड आपको मिलेंगे सोचने के लिए, आप चाहे तो वीडियो को पॉज कर सकते हैं।
इन क्लासिकल कंडीशनिंग यूसीआर और सीआर, ये यूसीआर क्या आपके पास, यूआर क्या है, यूसीआर नहीं, यूआर सिर्फ इसमें पूछा है और सीआर। यहाँ पे आपके पास अनकंडीशनल रिस्पॉन्स और कंडीशनल रिस्पॉन्स दो की बात की गई है कि अनकंडीशनल रिस्पॉन्स आपके पास और कंडीशनल रिस्पॉन्स, यानी कि रिस्पॉन्स जो होगा क्लासिकल कंडीशनिंग में हमने क्या देखा था, जब कंडीशनिंग हो जाती है तो रिस्पॉन्स हमेशा दोनों कैसे होते हैं, वो सेम होते हैं। यानी कि खाने को देखकर लार आना और बाद में सिर्फ आपके पास जो बेल है उस बेल की साउंड को सुन के आपके लार आना, तो यहाँ पे आपने क्या देखा, दोनों टाइम जो है, दोनों टाइम क्या हुआ, दोनों टाइम आपके पास जो है रिस्पॉन्स जो मिला वो आपके दोनों टाइम सेम मिला, यानी कि आई तो लार ही, ऐसा तो नहीं है कि लार आपके नहीं आई या लार या कम या ज़्यादा मात्रा में आई, कम या ज़्यादा मात्रा हो भी सकती है, ऐसा नहीं है कि कम ज़्यादा नहीं होगी, लेकिन एक्चुअल में आ तो लार ही रही है। रिस्पॉन्स जो है, रिस्पॉन्स आपके पास किस तरह का देखने को मिला, तो रिस्पॉन्स आपको देखने को मिलता है यहाँ पे हमेशा वो सेम रहेगा, यानी कि एक बच्चे का जो है इंजेक्शन लगने के बाद रोना और दूसरी बात जो है बच्चे को सिर्फ इंजेक्शन के नाम पर कहना कि तुझे इंजेक्शन लगाया जाएगा, उसके डर के मारे रोना, तो दोनों स्थितियों में आपके पास जो बच्चे का रोना है, बच्चे का जो आंसू आना है, वो हमेशा सेम रहेगा। तो यहाँ पे क्लासिकल कंडीशनिंग थ्योरी में भी यही बात आपकी की गई थी कि यहाँ पे क्या होगा, ये हमेशा आपके पास सेम आपके रहने वाला है, तो आपके पास यस आप पे हो जाना था, जिसने भी किया है बिल्कुल आपके पास यहाँ पे ठीक है। आगे चलेंगे, आपके पास क्वेश्चन आपके पास नेक्स्ट है, who is called the father of green revolution. इसमें मिक्स है क्वेश्चन, जिससे आपके पास दो साइकोलॉजी के हो गए, कुछ आपके पास एसएसटी के है, कुछ जीके सेक्शन आपके पास होगा, कुछ एचबीजी के आपके पास होगा, यानी कि 150 क्वेश्चन का जो रेशो आपका रहता है, इंग्लिश को छोड़कर यहाँ पे मैक्सिमम आपके पास कवर किए गए हैं। इंग्लिश के लिए भी जो मैंने मॉडल टेस्ट पेपर आपके लिए बनाया है उसमें इंग्लिश भी इंक्लूड है, उसको भी आपके लेकर आऊँगा। अगर इसका रिस्पॉन्स सही लगता है, अगर स्टूडेंट यहाँ पे सीरियस है, लगेगा कि आपको इस वीडियो से कहीं हेल्पफुल मिल रही है, तो वो भी आपके लिए सॉल्व करूँगा, कोई दिक्कत नहीं है उसमें। अभी यहाँ पे प्रश्न देख लेते हैं। प्रश्न आपके पास क्या है, who is called the father of green revolution. Green revolution के जो आपके पास पिता है कौन कहलाए जाते हैं? ऑप्शन आपके पास दिए हैं Verghese Kurien, Norman Borlaug, S Swaminathan, William Conway. अब देखिए यहाँ पे ऑप्शन दिए हैं, इसमें राइट क्या होगा, फादर ऑफ ग्रीन रिवोल्यूशन, यानी कि आपके पास किसकी बात की गई, हरित क्रांति की बात की गई है। भारत में जो हरित क्रांति है आप सभी को पता है, हरित क्रांति के जनक आपके पास कौन माने जाते हैं? तो हरित क्रांति के जनक की अगर हम बात करें तो आपके पास यहाँ पे जो सही हो जाना था ऑप्शन जो बी दिया था नॉर्मन बार्लो, ये आपके यहाँ पे सही हो जाना था, सभी को पता है। अब बाकी व्यक्तियों के नाम की बात की जाए तो यहाँ पे आपके पास वर्गीस कुरियन भी संबंधित है, कुछ को एस एम स्वामीनाथन भी लग सकता है आपके अपने एस्पेक्ट से। यहाँ पे एम स्वामीनाथन आपके सही होता, लेकिन किसी और कंडीशन के साथ। यहाँ पे सीधा आपके पूछा गया था फादर ऑफ ग्रीन रिवोल्यूशन, यहाँ पे ये बात नहीं की गई थी कि आपके इंडिया का पूछा जाता। अगर इंडिया में होता तो स्वामीनाथन आपके पास कहीं ना कहीं हो सकता था, और आपको लग भी रहा होगा कुछ स्टूडेंट को, तो लगना आपके पास स्वाभाविक है। अगले प्रश्न पे चलेंगे। अगला प्रश्न आपके पास है operation flood is related to.
ऑपरेशन फ्लड, पहली बात कि इसको ऑपरेशन फ्लड के नाम से भी जाना जाता है और ये आपके पास किससे संबंधित है, दूध उत्पादन से संबंधित आपके पास ये देखने को मिला। इसको क्या कहा जाता है, ऑपरेशन फ्लड को आपके पास किस और नाम से जाना जाता है। तो अगर आप यहाँ पे ऑप्शन देखें तो ऑप्शन आपके पास यहाँ पे दिए गए हैं। तो इसमें व्हाइट रिवोल्यूशन आपके पास यहाँ पे राइट हो जाना था, व्हाइट रिवोल्यूशन के नाम से भी इसको जाना जाता है। इसके जनक आपके कौन है, तो ये वर्गीस कुरियन आपके पास, जो कि पीछे हमने ऑप्शन में देखा था। अगला क्वेश्चन आपके पास है question number six. Question number six नहीं, क्वेश्चन नंबर फाइव आपके पास रहेगा। इस सीरियल नंबर थोड़े से आगे पीछे, कोई दिक्कत नहीं है। When is the national science day celebrated. अब इसका मतलब क्या हुआ, इसका मतलब ये हुआ कि नेशनल साइंस डे अगर यहाँ पे पूछा गया है तो एक चीज़ याद रखनी कि यहाँ पे डे से भी कई बार क्वेश्चन आपके देखने को मिलते हैं, स्पेशली HP TET में किसी भी स्ट्रीम से हो तो डे से एक दो क्वेश्चन आपका बन जाता है। तो यहाँ पे सिंपल सा क्वेश्चन है कि आपके पास नेशनल साइंस डे आपके कब सेलिब्रेट किया जाता है, तो इसमें जो राइट आपके पास हो जाना था, राइट आपके पास जो देखने को मिलता है वो है ट्वेंटी एट फेब। तो आपके पास ऑप्शन जो बी था बिल्कुल आपके ठीक था। अब आपने कमेंट सेक्शन में करना है कमेंट, क्या कमेंट करेंगे, कमेंट्स आपने करना है कि यहाँ पे बाईस अप्रैल को क्या मनाया जाता है, इक्कीस अप्रैल को क्या मनाया जाता है और सात अप्रैल को यहाँ पे क्या मनाया जाता है। तो ये चीज़ें आपने यहाँ पे इसको करेंगे आप कमेंट सेक्शन में कमेंट। आगे चलेंगे आपके पास क्वेश्चन नंबर सेवन आपके पास जो देखने को मिलेगा, the deficiency of vitamin C को। देखिए विटामिन सी की अगर हम बात करें, विटामिन सी की कमी से कौन सा रोग होता है, तो विटामिन सी भी एक क्वेश्चन आपके जीके से के सेक्शन के अंदर बन जाता है। किसी भी स्ट्रीम से आपको कोई दिक्कत नहीं है, यहाँ पे यहाँ पे प्रश्न बन जाता है और प्रश्न ऐसे ही बनता है, विटामिन सी की कमी से कौन सा रोग होता है, बी से कौन सा, सी से कौन सा, डी से कौन सा। तो यहाँ पे विटामिन आपके पास सी की बात की गई है, तो विटामिन सी की कमी से आपके पास इसमें जो रोग देखने को मिलेगा स्कर्वी। तो ऑप्शन जो आपके पास यहाँ पे सी दिया था ये बिल्कुल आपके ठीक था। हो सकता है कि मैक्सिमम का सही भी हो और ऐसा भी पॉसिबल है कि कुछ आपके गलत भी आपके आंसर कर रहे हो, ऐसा हो सकता है। तो ऑप्शन जो सी दिया था बिल्कुल आपके पास यहाँ पे ठीक रहेगा। अब एक चीज़ आपने याद रखनी, नाइट ब्लाइंडनेस आपके पास किसकी कमी से होता है, एनीमिया और ऑस्टियोमलेशिया आपके पास किसकी कमी से देखने को मिलता है, रिकेट्स आपके पास होगा, ये टिकेट्स नहीं है, ये आपके पास रिकेट्स होगा, ठीक है। तो या रिकेट्स एंड ब्लीड गम आपके पास किसकी कमी से देखने को मिलता है, ये चीज़ें आपको पता होनी चाहिए। आगे चलेंगे आपके पास क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट है आपके पास योजना आयोग एस्टेब्लिश्ड इन which year. योजना आयोग जो कि आपके पास क्या है, नीति आयोग की जगह, नीति आयोग जो आपके पास है वो योजना आयोग की जगह आपके पास है। पहले योजना आयोग आपके काम करता था, तो ये आपके पास कब एस्टेब्लिश इसको किया गया था, प्रश्न आपसे पूछा गया है। ऑप्शन आपके यहाँ पे दिए गए हैं कि आपके पास क्या इसमें राइट होगा। तो ऑप्शन अगर आप देखिए तो ऑप्शन यहाँ पे अलग अलग सभी के हैं, तो इसमें जो आपके पास राइट आंसर जो होगा ऑप्शन जो बी दिया था फिफ्टीन मार्च नाइनटीन फिफ्टी। ज़्यादा समय इसलिए नहीं दे रहा हूँ क्योंकि वीडियो बहुत लंबा आपकी हो जाएगी, ये क्लास बहुत लंबी आपकी चली जाएगी, थोड़ा सा जल्दी आपको मैं बता रहा हूँ, तो कोशिश करें आप भी जल्दी यहाँ पे रिप्लाई करने की। तो यहाँ पे ऑप्शन जो बी था फिफ्टीन मार्च नाइनटीन फिफ्टी आपके पास यहाँ पे राइट हो जाना था।
आगे चलेंगे, क्वेश्चन नंबर आपके पास नेक्स्ट है, classical conditioning theory of learning is given by. तो क्लासिकल कंडीशनिंग जो थ्योरी है, जो लर्निंग की क्लासिकल कंडीशनिंग थ्योरी है, यानी कि शास्त्रीय अनुबंधन का सिद्धांत है, इनमें से किसके द्वारा आपके दिया गया है? बी एफ स्किनर द्वारा, थॉर्नडाइक द्वारा, पेवलो द्वारा या फिर आपके कोहलर द्वारा। राइट आंसर आपने बताना है, ऑप्शन आपके पास दिए गए हैं। तो क्लासिकल कंडीशनिंग थ्योरी किसके द्वारा दी गई थी? इवान पेवलो द्वारा। ऑप्शन यहाँ पे जो सी दिया है बिल्कुल आपके पास यहाँ पे राइट हो जाना था। नेक्स्ट आपके पास है क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट रहेगा, who gave the title father of the nation to Mahatma Gandhi. Mahatma Gandhi को जो टाइटल है फादर ऑफ नेशन, यानी कि आपके पास राष्ट्रपिता जो आपके कहा था, किसने कहा था? ऑप्शन आपके पास है गोपाल कृष्ण गोखले, सुभाष चंद्र बोस, जवाहरलाल नेहरू और आपके पास मदन मोहन मालवीय। तो यहाँ पे आपके पास ऑप्शन दिया है। हालांकि सभी से मेरा मन तो ये कर रहा है कि सभी से एक एक फैक्ट आपको बता के चलूँ विद ऑप्शन, क्योंकि हंड्रेड क्वेश्चन करने हैं आज की क्लास में तो फिर पॉसिबल नहीं हो पाएगा हंड्रेड करना। तो इस करके सिर्फ आपको वन लाइनर में करवा रहा हूँ, क्योंकि ये इंपॉर्टेंट चीज़ें आपके लिए, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आपके पास है, बहुत इंपॉर्टेंट सेक्शन आपके लिए रहता है। ये मॉक टेस्ट जो मैंने बनाया है बहुत सोच समझ के बनाया है। अगर आप बहुत ज़्यादा सीरियस है तो कोशिश करें कि इसको आप विद ऑप्शन सॉल्व करें, ठीक है, क्योंकि विद ऑप्शन मैं सॉल्व नहीं कर रहा हूँ, मैं डायरेक्ट आपको क्वेश्चन टू आंसर बता रहा हूँ। तो फादर ऑफ यहाँ पे नेशन जो है महात्मा गांधी को किसने कहा था? ऑप्शन अगर आप बी लेकर चल रहे हो सुभाष चंद्र बोस, तो बिल्कुल आपके यहाँ पे ठीक हो जाएगा। Indira Col is situated in, Indira Col आपके पास यहाँ पे क्या स्थिति है? यहाँ पे अगर आप इंडिया का मैप देखें तो इंडिया के मैप में आपके पास जो फोर है, जैसे कि आपके पास नॉर्थ का जो आपके पास लास्ट पॉइंट आपके देखने को मिलता है, नॉर्थ पॉइंट की बात की जाए, साउथ पॉइंट की बात की जाए, ईस्ट की लास्ट की बात की जाए और आपके पास वेस्ट की लास्ट की बात की जाए, इन सभी के अलग अलग छोर हैं। तो नॉर्थ की अगर हम बात करें, नॉर्थ में आपके पास जो लास्ट पॉइंट है, जो आपके अकॉर्डिंग टू लेटीट्यूड है, जो अक्षांश रेखा के हिसाब से लास्ट पॉइंट आपके टच करता है इंडिया का, वो इंदिरा कोल आपके लद्दाख में देखने को मिलता है। तो यहाँ पे जो ऑप्शन आपके पास दिए गए थे, ये लद्दाख आपके पास यहाँ पे राइट हो जाना था। ऑप्शन यहाँ पे जो बी दिया है आपके पास, ये बिल्कुल आपके पास यहाँ पे ठीक हो जाना था। बाकी की अगर मैं बात करूँ आपके पास बाकी के ईस्ट में कौन सा है आपके पास, साउथ में कौन सा है, वेस्ट में कौन सा है, तो ये भी आपको पता होना चाहिए। जो कि मैंने क्लासेस में अगर आप जियोग्राफी वाली एक वीडियो देखें, लेटीट्यूड लॉन्गिट्यूड की मैंने वीडियो डाली है, उसमें जाकर आप देखना, उसमें ये वाला कॉन्सेप्ट आपका जो पूरे कॉन्सेप्ट क्लियर हो जाएगा कि किस छोर को किस नाम से आपके जाना जाता है। क्वेश्चन आप देख लीजिए, आपके पास स्क्रीन के ऊपर दिया गया है, British House of Common first Indian member elected. तो कौन आपके पास ब्रिटिश हाउस ऑफ कॉमन में आपके पास फर्स्ट इंडियन थे जो कि आपके पास इलेक्टेड हुए थे एज ए मेंबर। तो आपके पास यहाँ पे ऑप्शन जो दिए गए हैं, गांधी जी आपके पास देखने को मिले, अंबेडकर, दादा भाई नौरोजी और आपके पास रास बिहारी घोष, इसमें से कौन सा आपके पास यहाँ पे राइट होगा? तो ऑप्शन आपके पास दिए गए हैं। तो अगर आपको लग रहा है यहाँ पे दादा भाई नौरोजी, और अगर आपको पता भी है तो बहुत अच्छी बात है, यहाँ पे राइट आपके पास दादा भाई नौरोजी ही आपके पास है। ऑप्शन जो सी था बिल्कुल यहाँ पे ठीक था।
अगला क्वेश्चन आपके पास है, समय लग रहा है, मुझे लग रहा है कि आपसे ज़्यादा ले रहा हूँ मैं समय, ठीक है, तो समय थोड़ा सा कम करते हैं, थोड़ा जल्दी आपको मैं आंसर बताता हूँ। हिमाचल प्रदेश की कौन सी झील सात झीलों का समूह कहलाती है? तो हिमाचल प्रदेश में हर डिस्ट्रिक्ट की अलग अलग इंपॉर्टेंट झील से, वो झील वाली वीडियो मैंने डाली है, लेक्स की जितनी भी है ट्रिक के माध्यम से उसको याद कर सकते हैं। तो यहाँ पे राइट आंसर अब तक आपने सोच लिया होगा या लगा लिया होगा। तो यहाँ पे आपके पास लामा झील ऑप्शन जो आपके पास यहाँ पे डी दिया था, लामा झील, ये आपके पास यहाँ पे राइट हो जाना है। आगे चलेंगे, who gave who was the first chief justice of HP. ध्यान से देखना इस क्वेश्चन को। पहले आपके पास chief justice of Himachal Pradesh कौन आपके पास थे? कुछ को लगेगा आपके पास एम एच बेग, कुछ को लगेगा मेहरचंद महाजन। इन दो में मैक्सिमम कंफ्यूजन रहेगा अगर पढ़े, अगर आपने पढ़ लिया है ये फिर। बाकी जिनको, जिन्होंने तो पढ़ा ही नहीं है उनको तो आपके कुछ भी लग सकता है, वो तो उनकी तो मैं बात ही नहीं कर रहा हूँ। तो यहाँ पे फर्स्ट जो चीफ जस्टिस आपके रहे थे हिमाचल प्रदेश के, ये बहुत बार एग्जाम में प्रश्न बनता है, तो एम एच बेग आपके पास देखने को मिले। अब कुछ को मेहरचंद महाजन लगेगा, मेहरचंद महाजन से भी यहाँ पे इंक्लूड किया गया है एक प्रश्न जो कि आगे आपको देखने को मिलेगा, इसका वेट कर लीजिए। फिलहाल इसका जो राइट आंसर आपके पास होगा वो आपके पास एम एच बेग होगा, ऑप्शन फर्स्ट जो दिया था बिल्कुल आपके पास ठीक है। अगला प्रश्न है आपके पास, मिनी स्विट्जरलैंड हिमाचल प्रदेश में स्थित है। बिल्कुल सभी को पता है मिनी स्विट्जरलैंड आपके हिमाचल प्रदेश में स्थित है। तो भारत का जो मिनी स्विट्जरलैंड है वो हिमाचल प्रदेश में आपके देखने को मिलता है। हिमाचल प्रदेश में आपके बड़े डिस्ट्रिक्ट चंबा के अंदर ही देखने को मिलता है, लेकिन यहाँ पे ऑप्शन में आपके पास डिस्ट्रिक्ट का नाम नहीं दिया गया है। यहाँ पे डायरेक्ट एक प्लेस का नाम दिया गया है जो कि आपके पास देखिए मिनी स्विट्जरलैंड आपके खजियार को आपके कहा जाता है, तो आपके पास खजियार यहाँ पे राइट हो जाना था। तो ऑप्शन आपके पास जो दिया गया था सी, बिल्कुल आपके ये ठीक है, तो ये आप यहाँ पे देख लेना। आगे चलेंगे, आपके पास क्वेश्चन आपके पास नेक्स्ट रहेगा, हिमाचल प्रदेश कब तक मुख्य आयुक्त क्षेत्र रहा? तो हिमाचल प्रदेश कब तक मुख्य आयुक्त क्षेत्र रहा था सभी को पता है आपके पास कब तक ये देखने को मिला। ऑप्शन अगर आप देखें 1948, 1956, 1971, 1951। क्वेश्चन नंबर 16 की अगर मैं बात करूं, इसका जो राइट आंसर आपके पास हो जाना था, ऑप्शन जो आपके पास यहाँ पे डी दिया है बिल्कुल आपके पास ये सही हो जाना था। अब ये क्यों सही हो जाना था? क्योंकि 1951 में आपके पास से जो भारत संसद है, जो इंडियन पार्लियामेंट है, उसके अंदर एक प्रस्ताव पास होता है। प्रस्ताव आपके क्या पास हुआ? उस प्रस्ताव के माध्यम से पार्ट सी जो राज्यों को मान्यता आपके प्रदान की गई। तो ऑप्शन यहाँ पे जो आपके पास ऑप्शन डी दिया था 1951 की ये बात है, तो 1951 में पार्ट सी आपके पास इसको बना दिया गया था, जिसमें कि बिलासपुर भी 1954 में पार्ट सी होने के बावजूद आपके इसको हिमाचल में इसको सम्मिलित किया गया था। तो हिमाचल सबसे पहले 1948 में चार जिलों के साथ आपके अस्तित्व में आया। I hope ये वाला फैक्ट तो आपको सभी को पता ही होगा। ठीक है, आगे चलते हैं, अगला प्रश्न आपके देख लेंगे। प्रश्न आपके पास यहाँ पे रहेगा, हिमाचल प्रदेश के प्रथम और एकमात्र व्यक्ति जिन्होंने सर्वोच्च न्यायालय के न्यायाधीश के रूप में काम किया है। तो यही वाला प्रश्न जो आपको मैं ऊपर समझा रहा था, क्योंकि कुछ लोगों को आपको क्या लग रहा था मेहरचंद महाजन है, तो मेहरचंद महाजन ये है आपके पास जिन्होंने जो है सर्वोच्च न्यायालय के रूप में न्यायाधीश के रूप में कार्य किया है। तो कहाँ के थे? हिमाचल के थे, और हिमाचल के प्रथम और एकमात्र व्यक्ति आपके रहे हैं।
उस कारण ऑप्शन जो आपके पास यहाँ पे बी दिया है बिल्कुल आपके ठीक हो जाएगा। आगे चलेंगे, नेसेट संसद का नाम है। तो अगर आप HP TET की तैयारी कर रहे हो तो आपके पास जितने भी आपके पास कंट्रीज़ है, मोस्ट मोस्ट इंपॉर्टेंट जो आठ दस कंट्रीज़ ऐसी है जिनके जो है आपके संसद के नाम पूछे जाते हैं, उनकी करेंसी आपकी कई बार पूछ ली जाती हैं, तो पता आपको होना चाहिए। तो यहाँ पे नेसेट जो है किस संसद का नाम है ये आपसे पूछा गया है। तो नेसेट जो संसद का नाम है वो इसराइल का आपके पास देखने को मिलता है। ऑप्शन जो फर्स्ट था बिल्कुल आपके ठीक है। अब जापान की संसद को किस नाम से जाना जाता है, रशिया के किस नाम से, और आपके पास बाकी जो कुछ एक और इंपॉर्टेंट है वो भी आपने इसको याद कर लेना है। तो फिलहाल तो आपके पास नेसेट जो संसद का नाम है वो आपके पास इसराइल का देखने को मिलता है। जापान की संसद का नाम है, कमेंट सेक्शन में कमेंट कीजिए, देखते हैं आपके पास कौन कौन सही आंसर यहाँ पे करते हैं। First female elected to six governor of Maharashtra. तो महाराष्ट्र के जो आपके पास सिक्स गवर्नर के रूप में आपके इलेक्ट हुई थी, पहली महिला आपके पास ये देखने को मिली। तो कौन आपके पास थी, ऑप्शन आपके पास दिए गए हैं लक्ष्मी पंडित, राजकुमारी अमृत कौर, इंदिरा गांधी, सुचेता कृपलानी। इसमें से राइट आपके पास क्या होगा ये आपने यहाँ पे बताना है। अगर बात की जाए यहाँ पे राइट की तो फर्स्ट फीमेल इलेक्ट टू आपके पास सिक्स गवर्नर ऑफ महाराष्ट्र, ये आपके पास विजय लक्ष्मी पंडित। ऑप्शन जो फर्स्ट था बिल्कुल आपकी यहाँ पे सही हो जाना था। संयुक्त अधिवेशन की बात की जाती है, यहाँ पे संयुक्त अधिवेशन क्या है, संयुक्त अधिवेशन किस अनुच्छेद के अंतर्गत जो ज्वाइंट सेशन आपके पार्लियामेंट में आपके बुलाया जाता है, राष्ट्रपति इसको बुलाता है, किस आर्टिकल के अंतर्गत यहाँ पे ज्वाइंट सेशन आपकी बुलाया जाता है राष्ट्रपति द्वारा। तो यहाँ पे आर्टिकल जितने भी है इन सभी का पता होना चाहिए। आर्टिकल वन टू थ्री किससे संबंधित है, आर्टिकल थ्री सिक्स एट किससे, टू टू हंड्रेड ट्वेंटी सिक्स किससे, सारे इंपॉर्टेंट है। और यहाँ पे राइट जो आपके पास है वो आर्टिकल वन जीरो एट है, ये संबंधित है आपके पास ज्वाइंट सेशन जो आपके पास होता है। तो ज्वाइंट सेशन आपके बुलाता कौन है, इसको प्रेसिडेंट द्वारा आपके बुलाया जाता है और प्रेसिडेंट इसको बुलाता है। हालांकि इसकी जो अध्यक्षता है यहाँ पे ज्वाइंट सेशन जो आपके होता है, इसकी अध्यक्षता जो आपके पास करते हैं वो आपके पास करते हैं लोकसभा के अध्यक्ष जो है इसकी अध्यक्षता आपके करता है। तो यहाँ पे आर्टिकल वन जीरो एट आपके पास सही हो जाना था। भारतीय संविधान में मौलिक अधिकार की रक्षा का अधिकार किस अनुच्छेद के अंतर्गत आपके देखने को मिलता है? तो भारतीय संविधान में जो मौलिक अधिकार की रक्षा है वो मौलिक अधिकार के किस अनुच्छेद के अंतर्गत आता है? तो आपसे सिंपल सा प्रश्न पूछा गया, सभी को पता है। और यहाँ पे अगर मैं बात करूँ, ये आपके अधिकार जो है ये सुप्रीम कोर्ट के तहत आपके रिट जारी यहाँ पे की जाती है। अगर आपके पास यहाँ पे हाई कोर्ट होता तो यहाँ पे आर्टिकल आपके अलग होने थे, और अगर एक आर्टिकल आपके पास 226 आपके दिया होता तब भी यहाँ पे हो सकता है कंफ्यूजन आपके क्रिएट हो सकती है। फिर आपने क्वेश्चन को ध्यान से पढ़ना है। लेकिन यहाँ पे 226 आपके आर्टिकल नहीं दिया गया है, इसका मतलब आर्टिकल जो आपके पास 32 है, जो कि ऑप्शन फर्स्ट आपके दिया गया है, ये आपके पास निस्संदेह यहाँ पे सही हो जाएगा। इसमें पांच तरह की रिट आपकी जारी की जा सकती हैं सर्वोच्च न्यायालय से, तो यहाँ पे डायरेक्ट आप जा सकते हैं सर्वोच्च न्यायालय में, तो ये आपको पता होना चाहिए ये वाली चीज़, ठीक है। आगे चलेंगे, आपके पास भारतीय संविधान की किस धारा के अंतर्गत पंचायती विषय रखा गया है? तो ये प्रश्न आपके पास सिंपल सा है, पंचायती राज से संबंधित आप समझ लीजिए। तो यहाँ पे किस धारा की बात की गई, देखिए ध्यान से देखना प्रश्न, प्रश्न आपसे पूछा गया धारा, आपसे अमेंडमेंट नहीं पूछा गया है, आपसे धारा पूछा गया है। एक्चुअल में धारा के हिसाब से भी ये गलत है, लेकिन कोई बात नहीं, इस तरह के आपके कंफ्यूजन वाले क्वेश्चन आपको एग्जाम में भी देखने को मिलते हैं। जानबूझ के मैंने ये इस तरह से इसको धारा लिखा है, हालांकि धारा का मतलब आपके पास आर्टिकल होता है, लेकिन यहाँ पे धारा इसलिए आपके क्योंकि आपको कंफ्यूज यहाँ पे किया जा रहा है। तो यहाँ पे ऑप्शन अगर आप देखिए तो यहाँ पे जो आपके पास ऑप्शन जो सी है ये आपके पास भाग नौ इंपॉर्टेंट आपके रहेगा। किस धारा में पंचायती जो राज विषय आपके पास देखने को मिलता है, भाग नौ में। बात की जाए यहाँ पे अमेंडमेंट कौन सा था, तो अमेंडमेंट आपके पास सेवेंटी थर्ड अमेंडमेंट था, 1992 में आपके हुआ है। इसके बारे में और डिटेल में आपने जानना होगा तो इसके अलग से एक वीडियो बनाई है, उसमें जाकर आप उसको देख लेना अगर आपने डिटेल में थोड़ा सा इसके बारे में देखना होगा, क्योंकि पंचायती राज से प्रश्न आपके बन जाते हैं। अगले प्रश्न की ओर चलते हैं। दल बदल विरोधी कानून किस अनुसूची के अंतर्गत सम्मिलित आपके पास देखने को मिलता है? तो दल बदल आपके पास कौन सी अनुसूची है? तो यहाँ पे इंपॉर्टेंट जो अनुसूचियां हैं वो सारी यहाँ पे मेंशन। नौवीं अनुसूची इंपॉर्टेंट है, सेवन्थ इंपॉर्टेंट है, इलेवंथ इंपॉर्टेंट है और आपके पास टेंथ इंपॉर्टेंट है। ये सारी आपके पास इंपॉर्टेंट है। टोटल अनुसूचियां कितनी हैं ये भी आपको पता होना चाहिए। मूल रूप से संविधान में कितनी अनुसूचियां थी ये आपको पता होना चाहिए। ये सारी चीज़ें छोटे छोटे फैक्ट आपको पता होने चाहिए। तो दल बदल विरोधी जो आपके अनुसूची है ये आपके पास दस में देखने को मिलता है। ऑप्शन जो फर्स्ट था यहाँ पे ये राइट था। भारतीय संविधान का कौन सा अनुच्छेद नागरिकों के मौलिक अधिकारों की जो है रक्षा की गारंटी देता है? तो यहाँ पे यही वाला है जो आपको मैं पीछे समझा रहा था कि अगर आपके आर्टिकल 226 होता तो फिर स्थिति कुछ और होती। अब यहाँ पे भारतीय संविधान का कौन सा अनुच्छेद है जो कि मौलिक अधिकारों की रक्षा की आपको गारंटी प्रदान करता है? तो आर्टिकल 32 सुप्रीम कोर्ट में और आर्टिकल 226 आपके पास हाई कोर्ट में जाने की आपको अनुमति देता है और वहाँ से आपके रिट जारी यहाँ पे करवा सकते हैं। तो इस हिसाब से ये दोनों हुए, तो ऑप्शन आपके पास जो सी था बोथ, ये आपके पास यहाँ पे राइट हो जाएगा। तो बोथ वाला ऑप्शन आपके पास यहाँ पे राइट है, तो इसको आप यहाँ पे दिक्कत चलेंगे। आगे चलेंगे, क्वेश्चन नंबर आपके पास नेक्स्ट है, संविधान सभा के समक्ष उद्देश्य प्रस्ताव, पहला प्रश्न। देखिए इसमें दो तीन प्रश्न बनते हैं कि संविधान सभा के समक्ष जो उद्देश्य प्रस्ताव आपके किसने पेश किया था, पहला प्रश्न। दूसरा प्रश्न आपका बन जाता है कि संविधान सभा के समक्ष जो उद्देश्य प्रस्ताव है ये किसने रखा था, कब रखा था और इसको कब पास किया गया। अलग अलग ये तीन प्रश्न आपके पास हैं। तो यहाँ पे क्या पूछा गया है कि संविधान सभा के समक्ष आपके उद्देश्य प्रस्ताव पेश किया गया, तो पेश किया गया था ये थर्टीन दिसंबर 1946, तो ऑप्शन यहाँ पे डी है वो आपके पास राइट होगा। हालांकि पास ये ट्वेंटी टू जनवरी 1947 को आपके देखने को मिला। तो छोटे छोटे फैक्ट आप लेकर चलेंगे तो बहुत बढ़िया है। बाकी अगर बात की जाए बाकी के ऑप्शन भी इसमें कुछ सोच समझ कर मैंने रखे हैं, जैसे कि आपको मैं एग्जांपल दे दूं, 9 दिसंबर 1946 इसलिए रखा है क्योंकि इस दिसंबर संविधान की पहली जो बैठक आपके देखने को मिलती है 9 दिसंबर 1946।
11 दिसंबर 1947 तो आपके पास गलत होगा, अगर ये 11 दिसंबर 1946 होता तो यहाँ पे संविधान की दूसरी बैठक हुई थी, इसमें जो संविधान सभा के जो स्थायी अध्यक्ष आपके डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद आपके चुने गए थे, तो उस करके आपके पास ये इस तरह के फैक्ट आपके बन सकते हैं। 22 जुलाई 1946 की अगर मैं बात करूँ तो यहाँ पे 22 जुलाई अगर उन्नीस सौ सैंतालीस होता तो इससे एक और प्रश्न आपके निकल कर आप सामने आना था। चलिए वापस चलते हैं अपने क्वेश्चन पर, क्योंकि अगर भटक गए तो हंड्रेड क्वेश्चन आपके ये पॉसिबल नहीं हो पाएंगे कम से कम समय में। अगला प्रश्न आपके पास है, संविधान सभा का अध्यक्ष 9 दिसंबर 1946 से लेकर 11 दिसंबर 1946 तक किसे चुना गया था? तो यहाँ पे संविधान सभा की पहली बैठक 9 दिसंबर को होती है और जब आपकी पहली बैठक होती है तो इसमें एक अस्थायी अध्यक्ष के तौर पे आपके जो चुने गए थे उनका नाम आपसे पूछा गया है। ऑप्शन आपके पास सच्चिदानंद सिन्हा, पंडित जवाहरलाल नेहरू, सुभाष चंद्र बोस, राजेंद्र प्रसाद। ऑप्शन आपके पास सभी दिए गए, इसमें से सही आपने बताना है कौन सा है। तो 9 दिसंबर को जब ये पहली बैठक हुई उस समय अध्यक्ष आपके कौन चुना जाएगा इसका निर्णय नहीं किया गया था। तो फ्रांस में एक प्रथा है कि जो सबसे उम्रदराज व्यक्ति है, वयोवृद्ध जो व्यक्ति होगा उसे अध्यक्ष चुना जाएगा। तो संविधान सभा में सबसे जो उम्रदराज व्यक्ति या वयोवृद्ध व्यक्ति आपके पास थे वो थे सच्चिदानंद सिन्हा। तो ऑप्शन जो फर्स्ट था ये बिल्कुल आपके ठीक था। उसके बाद 11 दिसंबर 1946 को संविधान सभा का जो अध्यक्ष है वो आपके डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद को बनाया गया। हालांकि ये सिर्फ संविधान सभा के रूप में जब बैठक होती थी उसके अध्यक्ष थी। एक बैठक आपकी विधायिका के तौर पर देखने को मिलती थी संविधान सभा की, उसकी अध्यक्षता आपके जीवी मावलंकर करते थे। अलग अलग फैक्ट है दोनों, अलग अलग याद इसको आप रखेंगे। आगे चलेंगे, क्वेश्चन आपके पास नेक्स्ट आपके पास स्क्रीन पे दिया गया है, भारतीय संविधान में अंकित फंडामेंटल राइट्स, मौलिक अधिकार की बात की गई है, किस देश के संविधान से आपके लिया गया है? अमेरिका, जर्मनी आपके पास, रूस है, जर्म आपके पास जर्मनी दो बार दिया है, कोई दिक्कत नहीं है यहाँ पे। फंडामेंटल राइट्स है, यानी कि फंडामेंटल राइट्स का मतलब हो गया आपके मौलिक अधिकार। मौलिक अधिकार भारतीय संविधान के अंदर जो आपके लिए गए हैं, किस देश के संविधान से लिए गए तो सभी को पता हो कि वो होगा अमेरिका के आपके देखने को मिलेगा। तो ऑप्शन फर्स्ट जो भी लेकर चल रहे हैं इसमें ज़्यादा समय नहीं खराब करते क्योंकि सभी को पता है अमेरिका से आपके ये लिए गए हैं। भारत का राष्ट्रीय गीत पहली बार आपके कब गाया गया? तो भारत के राष्ट्रीय गीत की अगर मैं बात करूँ, राष्ट्रीय गीत आपके पास सभी को पता है वंदे मातरम आपके पास देखने को मिलता है। तो वंदे मातरम भारत का जो राष्ट्रीय गीत है इसको पहली बार आपके पास कब गाया गया? एक बात यहाँ पे किस अधिवेशन में, कलकत्ता का एक अधिवेशन आपके चल रहा था, तो कहाँ पे चल रहा था? कलकत्ता में चल रहा था। किसका अधिवेशन था? इंडियन नेशनल कांग्रेस का। माफ कीजिएगा, कलकत्ता का अधिवेशन नहीं है, भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का अधिवेशन चल रहा था कलकत्ता में, 1896 की बात है। पहली बार इसमें आपके पास भारत का जो राष्ट्रीय गीत है इसको आपके गाया गया 11 दिसंबर 1896 को। किसने लिखा है सभी को पता होगा, आप कमेंट सेक्शन में कमेंट कीजिएगा। और कहाँ से लिया गया है ये भी आपको पता होना चाहिए, किस उपन्यास इसको लिया गया था। कई बार प्रश्न ऐसे भी बन जाते हैं। हिमाचल प्रदेश में कितने मंडल है ये भी सभी को पता होगा, हिमाचल प्रदेश में कितने मंडल है। अब कुछ स्टूडेंट आपके जिन्होंने बिल्कुल नहीं पढ़ा है या स्टडी के टच में नहीं है वो आपके 68 भी कह सकते हैं, जो कि बहुत गलत बात है। हिमाचल प्रदेश में कितने मंडल आपके पास देखने को मिलेंगे? तो हिमाचल प्रदेश में टोटल आपके पास 3 मंडल है। कौन कौन से 3 मंडल है कमेंट सेक्शन में कमेंट कीजिएगा।
बाकी अगर आपने एच पी जी की वन थाउजेंड क्वेश्चन की सीरीज देखी होगी तो वहाँ तो हमने बहुत बार ये आपकी डिस्कस की है बात। एट परसेंट संविधान में कितनी भाषाओं को मान्यता प्राप्त है? तो भारतीय संविधान के अंदर कितनी भाषाओं को मान्यता प्राप्त है? वर्तमान की बात की जाए तो वर्तमान में ट्वेंटी टू है, तो ऑप्शन जो डी था बिल्कुल आपके ठीक था। बात की जाए मूल रूप से भारतीय संविधान में कितनी भाषाओं को मान्यता प्राप्त थी, फिर आपके पास ऑप्शन जो सी आपके उसके अकॉर्डिंग होना था। तो अभी फिलहाल आपके पास इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन डी। शिक्षा किस सूची का विषय है? तो क्वेश्चन नंबर आपके पास नेक्स्ट है, शिक्षा किस सूची का विषय है? तो अगर मैं बात करूँ संघ सूची, राज्य सूची, समवर्ती सूची, आपके पास सातवीं जो अनुसूची है सेवन्थ शेड्यूल के अंदर आपके पास ये तीन सूचियाँ आपके देखने को मिलेगी। यूनियन लिस्ट आपके पास और स्टेट लिस्ट आपके पास और कॉन्क्रीट लिस्ट, ये तीन सूचियाँ आपके पास देखने को मिलेगी। वर्तमान में बात की जाए समवर्ती सूची के अंदर आपके पास देखने को मिलता है शिक्षा। तो शिक्षा जो है किस सूची का विषय आपके पास है? तो ऑप्शन आपके डी दिया गया था, समवर्ती सूची आपके पास राइट हो जाएगा। पहले ही आपके पास राज्य सूची का विषय हुआ करता था, बाद में इसको राज्य सूची से हटाकर इसको नाइनटीन सेवेंटी सिक्स की ये बात है कि आपके पास किसमें किया गया, समवर्ती सूची के अंतर्गत इसको रखा गया है। महात्मा गांधी पहली बार शिमला कब आए थे? तो बहुत बार प्रश्न आपके एग्जाम में देखने को मिलता है। और इनके शिमला आने से ही यहाँ पे अगर बात की जाए हिमाचल प्रदेश में जो कांग्रेस की अगर मैं बात करूँ, कांग्रेस की शाखा की जो शुरुआत है वो गांधी जी के आगमन से आपके मानी जाती है। तो कब आए थे? नाइनटीन ट्वेंटी वन में आए थे। कब कहाँ पे रुके थे ये भी कई बार प्रश्न बन जाता है। कितने व्यक्ति इनके साथ आए थे और किस एक जो है प्रथा को ख़त्म करने के लिए आए थे। साथ में ऐसे प्रश्न बन जाते हैं कि जब ये आए थे इनके आने पर कौन सा नारा आपके दिया गया, यहाँ के लोगों द्वारा इनको कैसे संबोधित किया गया था। ऐसे प्रश्न भी बनने की संभावना आपके अधिकतर रहती हैं। थर्टी, ठीक है, आगे देख लीजिए थर्टी टू क्वेश्चन नंबर आपके पास रहेगा। Indian Institute of the Advance Study को पहले किस नाम से जाना जाता था? आई आई ए एस जो आपके पास है इसे किस नाम से जाना जाता था? वर्तमान में जो आपके पास एडवांस स्टडी है जो कि शिमला में आपके देखने को मिलता है, पहले इसे किस नाम से जाना जाता था? प्रश्न आपके पास दिया गया है। तो ऑप्शन आपके पास अगर आप देखिए ऑप्शन सी वाइसरीगल लॉज के नाम से पहले इसको जानते थे। ऑप्शन आपके पास जो सी होगा ये बिल्कुल आपके पास ठीक होगा। आगे है इंदिरा गांधी मेडिकल कॉलेज का पुराना नाम, जो आपके पास आईजीएमसी है, शिमला के अंदर आईजीएमसी आपने सुना होगा बहुत बार, फेमस है काफ़ी ज़्यादा। तो आईजीएमसी की अगर मैं बात करूँ तो आईजीएमसी पहले आईजीएमसी ना नहीं था, पहले इसको किसी और नाम से जाना जाता था। ऑप्शन आपके पास दिए गए हैं रिपन अस्पताल, लिटन, स्नोडल और दीनदयाल उपाध्याय। तो स्नोडल अस्पताल के नाम से किसे जाना जाता है? तो आईजीएमसी का पुराना नाम स्नोडल अस्पताल था, बाद में इसका नाम बदलकर इंदिरा गांधी मेडिकल कॉलेज आपके किया गया। आगे देखेंगे आपके पास नेक्स्ट क्वेश्चन है, हिमाचल प्रदेश में पांचवा जिला आपकी कौन सा बना? तो पहले तो आपको पता हो हिमाचल प्रदेश चार जिलों के साथ अस्तित्व में आया 1948 में। चार जिले कौन कौन से थे सभी को पता होगा, सिरमौर हो गया आपके पास, आपकी चंबा हो गया, मंडी हो गया, महासू हो गया, ये चार जिले थे।
पांचवा जिला जो आपके पास बना था, ये बहुत बार प्रश्न आपके बनता है तो आप सभी को पता होना चाहिए, नहीं है पता तो अभी जान लीजिए। बिलासपुर आपके पास 1954 में जो पार्ट सी आपके पास राज्य था, इसको हिमाचल प्रदेश में पांचवें जिले के रूप में आपके सम्मिलित किया गया। आगे चलेंगे आपके पास नेक्स्ट है भारतीय राष्ट्रीय संघ की स्थापना का विचार किसने या किसके जो मस्तिष्क में आया, ऐसे भी प्रश्न बन सकता है। तो भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की जो स्थापना का विचार है किसके मस्तिष्क में पहली बार आया? देखिए जो भारतीय राष्ट्रीय संघ है ये पहले आपके पास भारतीय राष्ट्रीय संघ था, पहले आपके पास भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस नहीं था। तो पहले ये इंडियन नेशनल यूनियन आपकी हुआ करता था, संघ के रूप में आपकी इसको स्थापित किया गया था, पहले इंडियन नेशनल कांग्रेस नहीं था। तो इसका विचार सबसे पहले किसके मन में आया था? ए ओ ह्यूम के मन में। ए ओ ह्यूम क्या थे? एक अंग्रेज अधिकारी थे। इनके मन में ये विचार आया कि एक संघ बनाया जाए, जो संघ आपके पास जो आम जनता है उनकी समस्याओं को जो है एक माध्यम बनाया जाए, एक कह सकते हैं औपचारिक तौर पे जो है लोगों की समस्याओं को जो है सरकार के समक्ष रखना इसका काम था। तो इसके कर एक संघ बनाया गया, बाद में इसका नाम बदलकर संघ से इसको कांग्रेस आपकी किया गया। तो ये सारी चीज़ें अगर आप देख रहे हैं quality learn point YouTube channel, तो आप क्या कीजिए प्लेलिस्ट में जाइए, बहुत से टॉपिक ऐसे हैं, बहुत सी एक मेरी एक कह लीजिए कि अगर मैंने एक टॉपिक आपके डाल दिया, उस टॉपिक को मैं रिपीट नहीं करता, तो उस कारण जो है आपको हो सकता है कि पुरानी वीडियोस आपने नहीं देखी होगी। तो पहली बार अगर आप जुड़े हो तो आप चाहे तो प्लेलिस्ट में चले जाइए, quality learn point YouTube channel की प्लेलिस्ट है तो प्लेलिस्ट में आप चले जाइए, उसमें जाकर आप यहाँ पे पुरानी वीडियोस देख सकते हैं। एक बार जो मैंने टॉपिक करवा दिए उन टॉपिक को जो बार बार मैं नहीं करवाता, लेकिन एक अपडेट के साथ इसको लेकर भी आऊँगा। देखते हैं अगर जिससे मुझे समय लगता है तो कुछ एक टॉपिक आपके पास दोबारा इसमें अमेंडमेंट होने हैं, कुछ इन्फॉर्मेशन इसमें नहीं डालनी है, वो मैं कोशिश करूँगा जैसे मुझे समय लगेगा प्रोवाइड करवा दूंगा। बाकी आप अभी प्लेलिस्ट में जाकर देख लेना बाकी के जितने टॉपिक आपके पास हैं। इंदिरा पॉइंट आपके पास सिचुएटेड है। देखिए इंदिरा पॉइंट ये भी आपके पास दो फैक्ट यहाँ से बनते हैं। ये है भारत की जो दक्षिणतम भूमि है, एक तो भारत की मुख्य भूमि है जो कि आपके पास क्या है, तमिलनाडु में स्थित है आपके पास कन्याकुमारी, ठीक है। कन्याकुमारी है मुख्य भूमि का दक्षिण बिंदु। अगर आपसे पूछा जाए दक्षिणतम बिंदु तो वो आपके पास जो देखने को मिलता है वो कहाँ देखने को मिलता है, अंडमान निकोबार के में देखने को मिलता है, जिसको कि किस नाम से जाना जाता है, उसको जाना जाता है इंदिरा पॉइंट के नाम से। इंदिरा पॉइंट जो है दक्षिणतम बिंदु है। इंदिरा कोल आपके पास क्या है, इंदिरा कोल आपने अभी देखा, पीछे हमने क्वेश्चन एक किया, वो आपके उत्तरी बिंदु आपके देखने को मिलता है। तो यहाँ पे आपके पास निकोबार जो है, अंडमान निकोबार में आपके देखने को मिलता है इंदिरा पॉइंट, जो कि आपके पास भारत का दक्षिणतम बिंदु आपके कहलाता है। ऑप्शन जो डी था यहाँ पे बिल्कुल आपके ठीक हो जाना था।
नेक्स्ट आपके चलेंगे क्वेश्चन नंबर आपके पास नेक्स्ट है, under which article finance emergency can be declared in India. तो किस आर्टिकल के अंतर्गत भारत में जो है वित्तीय आपातकाल की घोषणा आपकी की जाती है? तो आप सभी को पता है आर्टिकल 352 क्या है, आर्टिकल 356 क्या है, आर्टिकल 360 क्या है। आर्टिकल 368 तो यहाँ पे है ही नहीं इमरजेंसी से, तो इसकी बात भी नहीं करते। तो यहाँ पे इमरजेंसी से रिलेटेड तीन आर्टिकल है, जिसमें से आर्टिकल 360 आपके जो है वित्तीय आपातकाल से संबंधित है। ऑप्शन जो आपके पास सी दिया था ये आपके पास यहाँ पे सही हो जाना था। आगे चलेंगे आपके पास, according to Skinner operant conditioning theory a negative reinforcement is. अब देखिए ऑपरेंट कंडीशनिंग जो थ्योरी है, जिसको आप सक्रिय अनुबंधन का सिद्धांत कहते हो, ये आपकी पास क्रिया प्रसूत अनुबंधन का सिद्धांत भी उसको कहा जाता है। एक ही बात है, ऑपरेंट कंडीशनिंग कह लीजिए, क्रिया प्रसूत कह लीजिए, या फिर आपके पास सक्रिय अनुबंधन कह लीजिए, एक ही बात है। तो इसमें ऑपरेंट कंडीशनिंग थ्योरी में जो आपके पास नेगेटिव रिइंफोर्समेंट है वो आपके पास किसके लिए आपके यूज़ किया जाता है और आपके है क्या? तो आपके पास ऑप्शन दिए गए हैं, बिहेवियर थेरेपी है, रिइंफोर्सर है, a removal of positive reinforcement या सेल्फ रीइंफोर्समेंट आपके देखने को मिलेगा। तो किसके लिए आपकी हो जाता है ये removal of the positive reinforcement. तो किसके लिए नेगेटिव रिइंफोर्समेंट आप यूज़ करेंगे? जो पॉजिटिव है उसको जो है रिमूव करने के लिए। तो इसके व्यवहार में परिवर्तन करने के लिए आप क्या करेंगे, यहाँ पे नकारात्मक पुनर्बलन का प्रयोग करेंगे। तो ऑप्शन आपके पास जो सी दिया है रिमूवल ऑफ पॉजिटिव रिइंफोर्समेंट, ये आपके पास यहाँ पे राइट हो जाएगा। B F Skinner is famous for his theory. आपके पास सभी को पता है लर्निंग के कौन सी थ्योरी है, तो ऑपरेंट कंडीशनिंग अभी तो हमने बात की, ऑप्शन जो बी था आपके पास यहाँ पे राइट हो जाएगा। इसके ऊपर अलग से वीडियोस बनी है, थ्योरीज के ऊपर जाकर देख लेना अगर आपको लगेगा कि आपको देखनी है। Operant conditioning behaviour and reinforcement is, तो क्या आपके पास पॉजिटिव होगा या नेगेटिव होगा? जो बिहेवियर आपके पास ऑपरेंट कंडीशनिंग बिहेवियर आपके पास है, ये रिइंफोर्समेंट के तौर पे पॉजिटिव भी हो सकता है, नेगेटिव भी हो सकता है। तो यहाँ पे ऑप्शन जो सी दिया है बोथ आपके पास यहाँ पे राइट हो जाएगा। स्ट्रेट फ्रॉम दी हार्ट आपके पास पुस्तक के लेखक कौन है? तो पुस्तक कई बार पूछ ली जाती है, जो फेमस आपके पास राइटर है, आपके पास कोई आपके पास कह लीजिए कि स्पोर्ट्स पर्सन है, कोई आपके पास नेता है जिसने कोई बुक लिखी है हाल ही में। करंट अफेयर में दो तीन क्वेश्चन ऐसे पूछे जाते हैं। तो स्ट्रेट फ्रॉम दी हार्ट पुस्तक के लेखक आपके कौन है? तो ऑप्शन आपके पास जो बी दिया गया था कपिल देव, ये बिल्कुल आपके यहाँ पे सही हो जाएगा। हॉकी के जादूगर किसे कहते हैं? तो हॉकी के जादूगर के नाम से किसे जाना जाता है? तो आप सभी को पता होगा, इनके जन्मदिन पे आपके खेल दिवस के रूप में भी इसको मनाया जाता है। तो यहाँ पे मेजर ध्यानचंद है, इनको हॉकी के जादूगर के रूप में आपकी जाना जाता है। बाकी पीटी उषा को क्या कहा जाता है, मिल्खा सिंह को क्या कहा जाता है, सरोजिनी नायडू को क्या कहा जाता है, कमेंट सेक्शन में कमेंट कीजिएगा और आपको पता होना चाहिए। मुद्रा राक्षस लेखक कौन है आपके पास इस पुस्तक के? तो मुद्रा राक्षस जो पुस्तक है इसके लेखक आपसे पूछेंगे, ऑप्शन आपके पास लिमिटेड है, विशाख दत्त, पाणिनि, मेगस्थनीज। सभी को पता होगा विशाख दत्त की पुस्तक है, तो ऑप्शन जो फर्स्ट था ये आपके बिल्कुल ठीक है। पाणिनि ने संस्कृत ग्रंथ लिखा है, कौन सा लिखा है बताना। मेगस्थनीज आपके पास क्यों इंपॉर्टेंट है बताना, मेगस्थनीज की कौन सी बुक आपके पास इंपॉर्टेंट है।
महात्मा गांधी ने देशरत्न की उपाधि किसे दी थी? तो महात्मा गांधी ने एक टाइटल दिया देशरत्न किसी व्यक्ति को कहा था, किसे कहा? राजेंद्र प्रसाद, रविंद्रनाथ टैगोर, सुभाष चंद्र बोस या जिन्ना, इनमें से किसे देशरत्न आपके कहा था? आर्टिकल, हम आपके आर्टिकल नहीं है आपके पास, क्वेश्चन नंबर 45 पे महात्मा गांधी ने देशरत्न की उपाधि इनमें से किसे दी थी? तो राजेंद्र प्रसाद को दी थी। ऑप्शन जो फर्स्ट था बिल्कुल आपके यहाँ पे ठीक है। सूर्य को एक देशांतर से दूसरे देशांतर तक पहुंचने में कितना समय लगता है? ऑप्शन आपके पास दिए गए 101 किलोमीटर, 1440 मिनट, 24 मिनट या फिर 4 मिनट। इनमें से आपके पास क्या ऑप्शन होगा? तो सूर्य को एक देशांतर से दूसरे देशांतर तक पहुंचने में कितना समय लगेगा? सीधी सी बात है कि पूरी पृथ्वी जो है अपना एक चक्कर आपके पास 24 आवर 24 घंटे में आपके पूरा करती हैं। तो 24 घंटे में एक पूरा चक्कर अगर कोई पूरा एक चक्कर पूरा कोई करता है, अपनी पोजीशन यहाँ से चलता है और यहीं पे आपके वापस आता है, तो ये 360 हो जाता है। 360 डिग्री अगर 24 घंटे में पूरा होता है तो इस हिसाब से अगर आप देखें तो एक डिग्री में कितना समय लग रहा है, लगभग आपके पास यहाँ पे 4 मिनट आपके लग जाते हैं। तो इसमें ऑप्शन आपके पास जो डी दिया था ये बिल्कुल आपके सही हो जाना था। 360 डिग्री है पूरी पृथ्वी, तो अगर आप इस हिसाब से देखें 24 घंटे में अगर 360 डिग्री घूम जाती हैं तो एक मिनट में कितने आपके पास एक डिग्री घूमने में कितना समय लगेगा, तो कम से कम 4 मिनट आपके पास लगेंगे। तो ऑप्शन डी आपके पास यहाँ पे राइट था। बंगाल विभाजन आपके वापस कब लिया गया? ध्यान से प्रश्न सुनना, कई बार स्टूडेंट को लगता है कि बंगाल विभाजन है, सीधा आपके पास ऑप्शन जो फर्स्ट दिखा 1905 वो लगा दिया, ऐसा नहीं करना है। ध्यान से प्रश्न को सुनेंगे आप, बंगाल विभाजन कब वापस लिया गया था? तो बंगाल विभाजन हुआ था आपके पास 1905 में, इसको लिया वापस कब गया था? 1911 में। तो कुछ एक्स्ट्रा फैक्ट बताने के चक्कर में आपका टाइम ज़्यादा लगेगा, उस डायरेक्ट क्वेश्चन पे आ जाते हैं। बंगाल विभाजन वापस कब लिया? 1911 में लिया। किसके समय की बात है? लॉर्ड हार्डिंग द्वितीय के समय की बात है। कम से कम पॉइंट हम देखेंगे तो फिर ज़्यादा जल्दी आपके पास हो जाएगा। भारतीय संसद ने किस वर्ष ग राज्यों के लिए संबंधित अधिनियम पारित किया? ये तो मैंने आपको बातों बातों में दो तीन आपको दो तीन बार बता दिया है कि पार्ट सी के लिए जो एक संसद में एक अधिनियम पारित किया गया था 1951 की ये बात है। तो यहाँ पे हिमाचल प्रदेश को भी 1951 में जो पार्ट सी का आपके पास राज्य बनाया गया था और 56 तक आपके पास हिमाचल पार्ट सी था। 56 के बाद आपने देखा होगा कि 1951 तक तो आपके पास केंद्र शासित प्रदेश था। ये छोटे छोटे फैक्ट इसको लिंक कर कर चलेंगे तो फिर आपको याद करने में ज़्यादा समस्या नहीं रहेगी। भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की स्थापना का जो विचार एओ ह्यूम को आया था, कब ये स्थापना हुई थी? 1885 के समय की बात है, 28 दिसंबर। अगर आपको पर्टिकुलर डेट आपसे पूछी जाए तो वो भी आपने याद रख लेना, 28 दिसंबर की ये बात है। कुकती वन्यजीव अभ्यारण्य हिमाचल प्रदेश के किस जिला में है? तो कुकती वन्यजीव अभ्यारण्य शॉर्ट्स में भी मैंने डाला था, जो आपके पास एच पी जी के के शॉर्ट्स में आजकल देख तो शॉर्ट्स मैंने डाले हैं। तो डिस्ट्रिक्ट चंबा से संबंधित ऑप्शन जो बी दिया था यहाँ पे बिल्कुल आपके पास राइट हो जाना था।
नेक्स्ट पे चलते हैं। अगला क्वेश्चन आपके पास है, उच्च न्यायालय की प्रथम महिला न्यायाधीश आपके पास कौन थी? तो उच्च न्यायालय की प्रथम महिला न्यायाधीश आपसे पूछा गया है, ध्यान से देखना, उच्च न्यायालय कहा गया है, सुप्रीम कोर्ट नहीं है। अगर आपके पास सुप्रीम कोर्ट दिया होता या सर्वोच्च न्यायालय दिया होता तो आपके पास यहाँ पे अलग आंसर आपके पास आना था। उच्च न्यायालय है तो आपके पास लीला सेठ ऑप्शन जो डी दिया था ये बिल्कुल आपके यहाँ पे सही हो जाना था। बहुत से स्टूडेंट यहाँ पे कंफ्यूज होते हैं। संविधान सभा की पहली बैठक बातों बातों में बहुत बार अभी मैंने एक्स्ट्रा फैक्ट के साथ बता दिया है, 9 दिसंबर को आपके पास देखने को मिलती है, 9 दिसंबर 1946 को। तो यहाँ पे ऑप्शन जो आपके पास सी दिया था 9 दिसंबर 1946, ये आपके पास यहाँ पे राइट हो जाना था। अगला प्रश्न, लोकसभा में राष्ट्रपति कितने सदस्य मनोनीत करता है? तो ये भी बिल्कुल बेसिक से क्वेश्चन है। अब ऐसा हो सकता है कि मुझे बेसिक लग रहे हो, जो पहली बार पढ़े उन्हें ना लगे। तो लोकसभा में आपके पास राष्ट्रपति दो सदस्यों को मनोनीत कर सकते हैं, तो ऑप्शन यहाँ पे फर्स्ट दिया था बिल्कुल आपके यहाँ पे ठीक था। कुछ को बारह लगेगा तो बारह यहाँ पे करेगा आपके पास राज्यसभा में। राज्यसभा के सदस्यों को चयनित होने हेतु न्यूनतम आयु, तो राज्यसभा का अगर आपको सदस्य बनना है तो मिनिमम एज आपकी कितनी होगी, थर्टी आपके रहेगी। तो राज्यसभा के सदस्य बनने के लिए कम से कम आयु कितनी होती है, थर्टी वर्ष आपके पास देखने को मिलेगी। अगर आपको लोकसभा का सदस्य बनना है तो फिर आपके पास यहाँ पे ट्वेंटी फाइव आपकी मिनिमम एज आपके देखने को मिलती है। राज्यसभा, लोकसभा, विधानमंडल, संसद और विधानमंडल की अलग मैंने वीडियो डाली है, उसमें देख लेना, उसमें बहुत से टॉपिक आपके क्लियर हो जाएंगे। एज संबंधित अगर आपको नहीं समझ में आता है, याद नहीं होता कि किसके लिए कितनी कितनी आयु आपकी होगी, मुख्यमंत्री बनने के लिए कितनी है, प्रधानमंत्री बनने के लिए कितनी है, राष्ट्रपति बनने के लिए, उस वीडियो के अंदर एक के अंदर बहुत सी चीज़ें आपको क्लियर हो जाएगी। देख लेना एक बार प्लेलिस्ट में जाकर, उसमें पॉलिटिकल का एक अलग से बना है फोल्डर जो प्लेलिस्ट के अंदर, तो उसमें पॉलिटी वाले में देख लेना, संसद करके एक अलग सी वीडियो का लिए टॉपिक होगा, उसमें मिल जाएगा आपको वो सारा कंटेंट। संसद के किस सदन को प्रतिनिधि सभा, सभी को पता है जनता का जो सदन है प्रतिनिधि सभा भी इसको कहा जाता है, तो आपके लोकसभा आपके पास रहेगा। ऑप्शन जो फर्स्ट था ये बिल्कुल आपके पास यहाँ पे राइट हो जाएगा। संयुक्त अधिवेशन की अध्यक्षता कौन करता है? तो संयुक्त अधिवेशन ज्वाइंट सेशन, ये भी मैंने आपको आर्टिकल 108 की जब हम बात कर रहे थे तो अध्यक्षता आपके पास हमेशा लोकसभा का अध्यक्ष करेगा, तो ऑप्शन जो सी था बिल्कुल आपके पास यहाँ पे ठीक हो जाएगा। शून्यकाल में भारत की जो शुरुआत है, या बात बात की जाए भारत में जो शून्यकाल भारत में ही शुरू हुआ था एक्चुअल में, कब ये शुरू हुआ था, एक प्रश्न आपसे ये पूछा गया है, ठीक है। तो यहाँ पे ऑप्शन जो दिए गए 1962, 1966, 1971, 1996। अब मुझे बहुत आसान से प्रश्न लग रहे हैं, तो 1962 में आपके पास शून्यकाल भारत में जो शुरू होता है, तो आप सभी को पता है भारत की देन है शून्यकाल, तो ये भी आपको पता होना चाहिए। किस सदन का सभापति उसका सदस्य नहीं होता? बहुत बच्चों वाले क्वेश्चन मुझे लग रहे हैं, पता नहीं आपको भी लग रही हो शायद। तो यहाँ पे राज्यसभा की अगर मैं बात करूँ तो राज्यसभा का जो सभापति होता है उसका सदस्य नहीं होता। तो राज्यसभा का सभापति आपको सब पता है, वाइस प्रेसिडेंट आपके पास उपराष्ट्रपति होते हैं, और उपराष्ट्रपति बनने के लिए मिनिमम एज भी आपके पास थर्टी फाइव ईयर रहती है। तो ऐसा नहीं है कि अगर आपके पास ये राज्यसभा का सदस्य जो है राज्यसभा का सभापति है तो इसके लिए मिनिमम एज थर्टी होगी, ऐसा नहीं है।
थर्टी सिर्फ राज्यसभा के सदस्य बनने के लिए, क्योंकि उपसभापति इसका सदस्य नहीं होता, सिर्फ इसका एक पदेन सभापति के रूप में कार्य करता है, तो इसके थर्टी फाइव मिनिमम एज रहेगी। और बात की जाए तो उसका सदस्य होता है तो उसका सदस्य नहीं होता है, तो ये भी आपको पता होना चाहिए। सेरीकल्चर कृषि के किस प्रकार से संबंधित है? तो सेरीकल्चर ये बहुत सी इंपॉर्टेंट है, जैसे कि मछली पालन से कौन सा है, बागवानी से कौन सा है, अंगूरों से कौन सा है, रेशम से कौन सा है। यहाँ पे बात की जाए सेरीकल्चर की तो सेरी तो बहुत इंपॉर्टेंट आपके पास है, ये रेशम उत्पादन से संबंधित आपके देखने को मिलेगा। बात की जाए अंगूरों से तो विटीकल्चर आपके पास है, बात की जाए यहाँ तो पीसी कल्चर है, इसके अलावा जो हॉर्टिकल्चर आपके पास देखने को मिलेगा। तो ये इंपॉर्टेंट है, कल्चर भी एक बार आप गो थ्रू कर लेना, थोड़े से आठ दस है, आठ दस हो जाएंगे आराम से। भरतनाट्यम किस राज्य का जो है शास्त्रीय लोक नृत्य है? शास्त्रीय लोक नृत्य एक्चुअल में है ये, शास्त्रीय नृत्य नहीं कह सकते, शास्त्रीय लोक नृत्य आपके पास है। लोक नृत्य तो बहुत से, लेकिन ये शास्त्रीय लोक नृत्य है, इस कारण ये इंपॉर्टेंट है। ये भी ज़्यादा नहीं है, सेवन से एट आपके पास है, इससे ज़्यादा नहीं है। इनको एक बार आपने देख लेना, ये सारे आपके पास इंपॉर्टेंट है। भरतनाट्यम कहाँ से आपके पास? तमिलनाडु से है। बाकी आंध्र प्रदेश से कौन सा है, केरल से कौन सा है, असम से कौन सा है, इसको आपने देख लेना, शायद मैंने वीडियो के माध्यम से प्रोवाइड कराया है, उसमें आपको मिल जाएगा। अलग से HP TET का एक अलग से फोल्डर भी मैंने बनाया, अगर उसमें जाकर आप सारी वीडियोस देख पाते हो। अभी लगभग आपके पास ट्वेंटी से लेकर ट्वेंटी फाइव डेज है, ट्वेंटी फाइव डेज से ज़्यादा ही आपके पास है, तो मुझे लगता है अगर वो सारी वीडियो आप ईमानदारी से भी देखोगे तो यहीं से आपके HP TET clear हो जाएगा निस्संदेह। भारत में शहनाई वादक के लिए प्रमुख व्यक्ति आपके पास कौन थे? बिस्मिल्लाह खां, पंडित रविशंकर, जाकिर हुसैन और हाफिज खान। तो इसमें से अगर आप देखें तो बिस्मिल्लाह खान ऑप्शन जो फर्स्ट है ये शहनाई वादक, ये तो आपने जब आपके जो है स्कूल में आप थे तो बिस्मिल्लाह खान से तो एक अलग से एक चैप्टर आता था, शायद हिंदी की बुक में था, तो वहाँ पे भी अगर आपने थोड़ा सा ध्यान में रखा हो तो वो चीज़ें भी आपको याद रह जाएगी। एच पी जी के से क्वेश्चन है, चंबा रियासत की स्थापना किसने की? ध्यान से सुनना, यहाँ पे प्रश्न आपसे पूछा गया है चंबा रियासत की स्थापना किसने की। चंबा रियासत की अगर मैं बात करूँ अलग है, चंबा शहर अलग है। चंबा रियासत की स्थापना आपकी किसने तो की थी, इंपॉर्टेंट है, तो यहाँ पे ऑप्शन अगर बी देखिए तो मेरू वर्मन आपके पास यहाँ पे राइट हो जाएगा। चंबा शहर की जब भी बात की जाएगी तो साहिल वर्मन आपके पास इंपॉर्टेंट है। आगे चलेंगे आपके पास खजियार को मिनी स्विट्जरलैंड का दर्जा, तो सभी को पता है भारत का मिनी स्विट्जरलैंड खजियार जो कि चंबा में देखने को मिलता है, इसका दर्जा जो है डब्ल्यू पी ब्लेजर द्वारा दिया गया था। कब दिया गया था? ऑप्शन बी सेवन जुलाई 1992 को आपके पास देखने को मिलता है। इंपॉर्टेंट फैक्ट आपके यहाँ पे साथ साथ लेकर चलेंगे। सांच दर्रा हिमाचल प्रदेश के किस जिले में है? तो सांच दर्रा आपके पास जो देखने को मिलेगा, ऑप्शन दिया है, ऑप्शन जो डी था चंबा आपके पास यहाँ पे ही राइट हो जाएगा। मिंजर मेले में जो है किस देवता की पूजा की जाती है? तो मिंजर मेला तो सभी को पता है मिंजर आपके पास एक किस तरह का मेला है, तो ये इंटरनेशनल फेयर के अंदर देखने को मिलेगा। इसमें किस देवता की पूजा की जाती है? वरुण देवता की की जाती है। तो मिंजर का प्रवाह यहाँ पे किया जाता है इसमें, तो वरुण देवता आपके पास इंपॉर्टेंट है। भैंसों की बलि भी आपके ऐसा मान्यता है, हालांकि बलि प्रथा पे अब रोक लगाई गई है, तो अब करंट का मुझे नहीं पता कि ऐसा हो या ना हो।
चंद्रनाहन झील हिमाचल प्रदेश के किस जिले में स्थित है? तो चंद्रनाहन की जब भी बात की जाएगी, लगता है चंद्रनाहन, नाहन एक जगह है सिरमौर में, तो उस करके सिरमौर लगता है। एक्चुअल में सिरमौर नहीं है, आपके पास शिमला होगा। ऑप्शन जो फर्स्ट था बिल्कुल आपके पास यहाँ पे सही हो जाएगा। आगे चलेंगे, शिक्षा मनोविज्ञान को जोड़ने वाली कड़ी कौन सी है? तो शिक्षा मनोविज्ञान को जो कड़ी जोड़ती है वो कौन सी जोड़ती है? मानव व्यवहार, अंतर्दर्शन, संज्ञानात्मक विकास या नन ऑफ these. तो यहाँ पे आपके पास अगर बात की जाए मानव व्यवहार को जोड़ने वाली जो कड़ी है वो ह्यूमन बिहेवियर है, मानव व्यवहार है। तो मानव मनोविज्ञान को जोड़ने वाली कड़ी क्या होगी? मानव व्यवहार। ऑप्शन जो फर्स्ट था यहाँ पे बिल्कुल ठीक हो गया। बुद्धि लब्धि की सामान्य सीमा आपके पास क्या है? तो आईक्यू है, तो आपके पास कितने से कितना आपके नॉर्मल इसको माना जाता है? तो आपके पास 90 से लेकर 110 के आसपास नॉर्मल इसको माना जाता है। तो किसके अकॉर्डिंग था, ये भी कई बार प्रश्न पूछा जाता है कि सामान्य जो बुद्धि लब्धि सीमा है 90 से 110, ये किसके अकॉर्डिंग है, किसके अनुसार ही आपके पास 90 से 110 रहेगी। बाकी अलग अलग जो आपके पास साइकोलॉजिस्ट थे उन्होंने तो अलग अलग आपके दिए, तो यहाँ पे सर्वमान्य यही है 90 से लेकर 110 अगर आपका आईक्यू है तो सामान्य आपके पास बुद्धि लब्धि है आपकी। तो अगर आपके 120 प्लस है तो फिर तो आप विशिष्ट वाले हो, फिर तो कुछ नहीं कर सकते। गेस्टाल्टवादी ने जो अधिगम सिद्धांत आपके दिया था, गेस्टाल्टवादियों ने अधिगम सिद्धांत दिया, कौन सा दिया था? इनसाइट थ्योरी आपके पास देखने को मिलती है। तो इनसाइट थ्योरी आपके पास किसके द्वारा दी गई थी? इनसाइट थ्योरी जो दी गई थी ये दी गई थी आपके पास तीन व्यक्ति थे। कौन कौन से थे? वर्दिमल, कोहलर, कोफा। ये तीनों व्यक्ति इंपॉर्टेंट है। हालांकि नाम इसमें ज़्यादातर आपके कोहलर का देखने को मिलता है, कोहलर की बुक थी उसके कारण इसका नाम ज़्यादा आपके देखने को मिलेगा। हालांकि थे ये सारे गेस्टाल्ट थ्योरिस्ट ही थे। तो यहाँ पे अगर मैं बात करूँ तो ये किसने दिया था? तो इनसाइट थ्योरी इनके द्वारा दी गई थी। तो ऑप्शन जो फर्स्ट था यहाँ पे आपके पास राइट हो जाना था। आगे चलेंगे आपके पास, आगे आपके पास जो क्वेश्चन देखने को मिलेगा, जब बच्चा अपने माता पिता तथा अध्यापकों से अनंत प्रश्न पूछता है तो किस प्रवृत्ति का उत्तक होता है? तो अनंत प्रश्न का समझते हो कि जिसका अंत ही नहीं है। अगर ये हुआ तो क्यों हुआ, ये हुआ तो क्यों हुआ, अगर ऐसा होता फिर क्या होता, इस तरह के अनंत प्रश्न जिनका कोई अंत नहीं है। तो जब भी अनंत प्रश्न बच्चा पूछेगा इसका मतलब क्या है कि बच्चे में आपके पास क्यूरियोसिटी ज़्यादा है जानने की क्या चीज़ें हो रही है, क्यों हो रही है, अगर ऐसा हुआ तो ऐसा क्यों नहीं हुआ, ये बच्चे की क्यूरियोसिटी बताता है। किसका उत्तक है, बच्चे की जिज्ञासा आपके बताता है। Where was the first experimental psychology laboratory setup? तो आपके पास कहाँ पे पहली जो एक्सपेरिमेंटल साइकोलॉजी आपके सेटअप की गई थी, सभी को पता होगा ये आपके पास कहाँ पे देखने को मिली, लिपजिंग में देखने को मिलती है। कब देखने को मिली लिपजिंग में, ये भी कई बार प्रश्न पूछा जाता है। तो लिपजिंग में आपकी जो देखने को मिलती है कब देखने को मिली, ये कमेंट सेक्शन में कमेंट कीजिएगा।
Who propounded the theory of the trial and error? Trial and error, भूल और प्रयत्न का सिद्धांत है किसके द्वारा दिया गया था? आंख बंद करके इसको लगा देंगे, जो मेरे पास रेगुलर स्टूडेंट हैं उनको तो याद होगी होगी चीज़ें। थॉर्नडाइक द्वारा इसको दिया गया था ट्रायल एंड प्रयत्न और भूल का सिद्धांत। The concept of reward and punishment in the process of teaching learning is based upon the law of learning in learning by. Reward and punishment का जो आपके पास है, ये आपके पास जो देखने को मिलता है लॉ ऑफ लर्निंग पे है, तो ये किसके द्वारा आपके पास देखने को मिला? B F Skinner, Pavlov, Thorndike और Kohler. The concept of reward and punishment, reward और पनिशमेंट की जो बात है कौन करते हैं? सभी को पता है आपके थॉर्नडाइक करते हैं। तो थॉर्नडाइक ने आपकी इसकी बात की है, लॉ ऑफ लर्निंग इसके द्वारा आपकी दी गई थी, तो थॉर्नडाइक यहाँ पे आपके पास राइट हो जाना था, ऑप्शन सी। ठीक है, कुछ को बी एफ स्किनर लगेगा, बी एफ स्किनर नहीं है, बी एफ स्किनर ने तो इसी के जो लॉ ऑफ इफेक्ट है उसके ऊपर काम किया है बी एफ स्किनर ने। तो यहाँ पे पनिशमेंट और रिवॉर्ड के प्रोसेस की अगर मैं बात करूँ तो ये किसके ऊपर आपके पास, किसके लॉ ऑफ लर्निंग के ऊपर आपके पास था? बात तो यहाँ पे ये बी एफ स्किनर की की गई है, लेकिन ये पूछा गया है तो ये जो कॉन्सेप्ट था रिवॉर्ड और पनिशमेंट का, ये किसके ऊपर था, तो किसके लॉ ऑफ लर्निंग पे था? तो आपके पास लॉ ऑफ इफेक्ट जो है लर्निंग के प्राइमरी लॉज के अंदर तीन लॉ देखने को मिलते हैं। थॉर्नडाइक ने जो तीन लॉ दिए थी उसका एक था लॉ ऑफ इफेक्ट, उसके ऊपर आपके आधारित था पूरा का ये रिवॉर्ड और पनिशमेंट का, जो कि बी एफ स्किनर ने दिया था। तो यहाँ पे ये पूछा गया किसके ऊपर था, तो थॉर्नडाइक के लर्निंग ऑफ लॉ के ऊपर देखने को मिलता, ऑप्शन सी यहाँ पे राइट हो जाना था। Who propounded the sampling theory? तो सैम्पलिंग थ्योरी आपके पास किसके द्वारा दी गई? बहुत बार आपके पास देखने को मिलता है। ऑप्शन जो आपके पास यहाँ पे थॉर्नडाइक दिया है, हालांकि इसमें स्पेलिंग आपकी गलत है, लेकिन कोई बात नहीं, यहाँ पे जो आपके पास इंपॉर्टेंट है थॉर्नडाइक नहीं होगा आपके पास, थॉमसन है, थॉमसन है वो प्रोपाउंड सैम्पलिंग थ्योरी की बात की गई है, आपके यहाँ कौन सा होगा? थॉमसन होगा। थॉर्नडाइक ऊपर वाला ही याद रह गया मुझे, कोई बात नहीं। सैम्पलिंग थ्योरी किसने दी थी? थॉमसन द्वारा दी गई थी। बहुत बार एग्जाम में प्रश्न पूछा गया है, होना ही नहीं चाहिए गलत, मतलब ही नहीं बनता, संभावना नहीं है। अगर आपने मैक्सिमम वीडियोस देखी है साइकोलॉजी की जाकर, तो जितने प्रश्न है वो मैक्सिमम रिपीटेड भी होते हैं, दो चार क्वेश्चन आगे आउट ऑफ सिलेबस, लेकिन कोई बात नहीं, वो तो सभी के लिए आपके रहेंगे, कम से कम ट्वेंटी फाइव तो आप आराम से कर लोगे यहाँ पे। Who gave the principle of the operant conditioning? तो ये तो बच्चों वाला क्वेश्चन आपके पास आ गया है, बार बार हमने देख लिया है। तो स्किनर ने दी थी operant conditioning, option B. Who said infancy is the ideal period to learn? तो शैशवावस्था को सीखने का आदर्श काल जो है किसने ये माना है? बहुत बार रिपीट हुआ है क्वेश्चन, तो वैलेंटाइन द्वारा, ऑप्शन जो सी था बिल्कुल आपके पास यहाँ पे राइट हो जाना था। Who gave insight theory? तो ये भी हमने कर लिया है, वर्दिमल, कोहलर, कोफा, सारे ये व्यक्ति थे, गेस्टाल्ट साइकोलॉजिस्ट थे, अभी मैंने आपको ऊपर फैक्ट के साथ बता दिया था। ऑप्शन जो डी था यहाँ पे ये राइट होगा इसमें। आगे चलेंगे आपके पास अब फाइव ईयर ओल्ड जो चाइल्ड है उसका अगर आप मेंटल एज आपके पास फाइव है तो उसका आईक्यू आपके पास कितना होगा? तो फाइव ईयर ओल्ड है चाइल्ड, अगर उसके जो मेंटल एज भी फाइव है, यानी कि फाइव फाइव कर देना, five upon five, mental age भी आपके पास फाइव होगी, क्रोनिकल एज भी आपके पास फाइव होगी, मल्टीप्लाई इसको हंड्रेड से करेंगे तो कर दीजिए कितना होगा, ट्वेंटी, ट्वेंटी को आपके पास कर दीजिए तो कितना होगा, हंड्रेड होगा। तो ऑप्शन यहाँ पे क्या होगा, ऑप्शन जो यहाँ पे दिया गया है ऑप्शन बी, ये आपके पास यहाँ पे राइट हो जाएगा। सिंपल सा कॉन्सेप्ट है, इसमें कुछ नहीं है। अभी भी नहीं आया समझ किसी को। यहाँ पे क्या पूछा गया, five year old child, five year old का मतलब किसकी वास्तविक आयु, क्रॉनिकल एज कितनी है, सी ए कितना है इसका, सी ए मतलब क्रॉनिकल एज, वास्तविक आयु कितनी है फाइव, लिख देंगे फाइव नीचे। मेंटल एज कितनी है फाइव ईयर, मेंटल एज तो पहले ही दिया गया, बस इसमें एक फ़र्क यह है, अगर यहाँ पे ऐसे लिखा होता और फाइव ईयर तो फिर आपको समझ आना था। इसमें फाइव आपके पास एफ आई वी ई लिखा है, न्यूमेरिक आपके नहीं लिखा है, तो फाइव अपॉन फाइव कर दीजिए, इसको मल्टीप्लाई आपने हंड्रेड से करना है। क्यों करना है, क्योंकि आपको सभी को पता है M A upon C A multiply by hundred आपके पास ये फॉर्मूला आपके पास देखने को मिलता है, ये तो सभी को पता होगा। इस फॉर्मूले के अकॉर्डिंग आपको उसको निकालना है। बाद में जब इसको आप डिवाइड कर दोगे तो फाइव से अगर आप करते हो, मान लीजिए आपके पास यहाँ पे फाइव है, ठीक है, फाइव से अगर हंड्रेड को फिर ट्वेंटी आ रहे, बाद में ट्वेंटी को आपके पास फाइव से कर दीजिए मल्टीप्लाई तो हंड्रेड आपके पास हो जाता है। तो इस करके आपके पास ये आराम से निकल कर आ जाएगा कि कितना I Q आपके पास है, तो यहाँ पे हंड्रेड आपके पास यहाँ पे देखने को मिलेगा। आगे चलेंगे आपके पास महात्मा गांधी के आध्यात्मिक गुरु, बहुत बार प्रश्न आपके बनता है। आध्यात्मिक गुरु आपके पास अलग है, ध्यान रखना, आध्यात्मिक गुरु अलग है, राजनीतिक गुरु अलग है। आध्यात्मिक गुरु जब पूछे गए तो लियो टॉल्स्टॉय है, इन्होंने लियो टॉल्स्टॉय फॉर्म की स्थापना भी आपकी की गई थी। इनके राजनीतिक गुरु गोपाल कृष्ण गोखले थे। दोनों अलग अलग प्रश्न है, तो उसको ध्यान में रखना आपने। आगे चलेंगे क्वेश्चन नंबर सेवेंटी नाइन, संसद के संयुक्त अधिवेशन की अध्यक्षता, बहुत बार हमने देख लिया है, बार बार कितनी बार हम देखेंगे, लोकसभा स्पीकर आपके पास करते हैं। आगे चलेंगे, भारत से बाहर किस मुगल शासक का मकबरा है, तो ये मकबरे आपके पास कई बार पूछ लिए जाते हैं। जो मुगल शासक है, बाबर की बात की जाए, जहांगीर की बात की जाए, अकबर की बात की जाए, तो ये सभी के मकबरे आपको पता है। अकबर के अगर बाबर की बात की जाए कहाँ पे है, काबुल में आपके पास इसका मकबरा देखने को मिलता है। बात की जाए आपके पास जहांगीर की, तो जहांगीर का मकबरा शाहदरा में आपके पास देखने को मिलता है, जो कि लाहौर में है। तो ऑप्शन ए और बी आपके दोनों होगा। अकबर का तो सिकंदरा में था, ये तो सिंपल सा क्वेश्चन है, ठीक है। तो ये भी आपको मैंने अलग से प्रोवाइड करवाया है, ये वाला टॉपिक भी। मैक्सिमम टॉपिक पे मैंने वीडियो बनाई है। अगर आप इस मॉक टेस्ट में सेवेंटी तक स्कोर कर लेते हो तो फिर ठीक है, फिर आपको चिंता की कोई ज़रूरत नहीं है, जस्ट आप रिविजन आप करते रहिए। सिरमौर प्रजामंडल की स्थापना बहुत बार प्रश्न पूछा जाता है, नाइनटीन थर्टी नाइन, ठीक है, सभी को देख लेना। नाइनटीन थर्टी नाइन में धामी गोलीकांड भी आपके देखने को मिलता है। चंबा के किस राजा ने जो है औरंगजेब के मंदिर को गिराने के आदेश को ठुकरा दिया था? कौन सा राजा था जिसने जो है यहाँ पे औरंगजेब का जो औरंगजेब ने मंदिर को जो है, माफ कीजिएगा, यहाँ पे चंबा के किस राजा ने औरंगजेब का जो है मंदिर को गिराने के आदेश को ठुकरा दिया? औरंगजेब ने आदेश दिया कि जितने भी मंदिर हैं उनको आपके गिरा दिया जाए, और इसको चंबा के एक राजा ने ठुकरा दिया। बल्कि इसके एवज में इसने क्या किया कि जितने भी मंदिर थे उन पर सोने की जो है जो है जड़ी लगाने को कह दिया। ये कह लीजिए कि सोने का कुछ आपके लगाने को कह दिया कि हर मंदिर पर सोने का जो है कुछ लगा दीजिए, उसके आदेश की अवहेलना करने के लिए। तो ये चतर सिंह आपके पास थे, बड़े खतरनाक व्यक्ति आपके पास थे। अगर आप एच पी हिस्ट्री पढ़ते हो तो बहुत अच्छे व्यक्ति आपके पास समझ सकते हैं इनको। हिमाचल प्रदेश अठारहवां राज्य बनने की घोषणा किसके द्वारा की गई? तो सभी को पता होगा हिमाचल प्रदेश अठारहवें नंबर का आपके पास बनता है। इंदिरा गांधी ने गिरजा मैदान से, जो कि आपके पास शिमला में एट परसेंट आपको उसको रिज मैदान कहते हैं, तो वहाँ से इसकी अनाउंसमेंट आपकी की गई थी।
हिमाचल प्रदेश विधानसभा को कब भंग किया गया? तो हिमाचल प्रदेश में विधानसभा को भंग किया गया था 1956 में। हालांकि बाद में इसको वापस, इसको विधान परिषद आपके विधान परिषद से इसको विधानसभा वापस बना दिया गया था। तो ये आपको याद रखना है, विधानसभा आपकी जो भंग होकर विधान परिषद आपके बनती है 1956 में। हालांकि बाद में इसको विधान परिषद को विघटित करके वापस विधानसभा में इसको लाया गया था, 1956 में इसको भंग किया गया है, ये आपने याद रखना। वर्तमान में 68 आपके पास यहाँ पे विधानसभा के सदस्य हैं, अगर आपसे ये भी पूछा जाए तो पता होना चाहिए। और विश्व रक्तदान दिवस कब मनाया जाता है? बाकी 15 जून को क्या होगा, 9 जून को क्या होगा, 4 अप्रैल को क्या होगा? यहाँ पे राइट आंसर जो होगा आपके पास 14 जून। तो 14 जून को आपके पास ब्लड डे, आपके पास वर्ल्ड ब्लड डे आपके पास यहाँ पे देखने को मिलता है। आगे चलेंगे, आपके पास विधानसभा की अंतिम बैठक। बहुत बार आपके पास स्टूडेंट गलत कर जाते हैं कि अंतिम बैठक आपके कब हुई थी। कुछ को लगता है 26 नवंबर 1949 को हुई थी, लेकिन ऐसा नहीं है। 24 जनवरी 1950 ऑप्शन जो सी दिया था यहाँ पे सही हो जाएगा। बाकी बात की जाए 26 जनवरी 1950 यहाँ पे संविधान आपके लागू होता है। हालांकि संविधान को अंगीकृत अडॉप्ट आपके पास 26 नवंबर 1949 को आपके किया गया था। ठीक है, 9 दिसंबर 1949 तो पहली बैठक आपकी हुई थी। अगला प्रश्न आपके पास क्या है, संविधान निर्माण में संवैधानिक सलाहकार नियुक्त हुए थे। दो प्रश्न अलग अलग, एक तो संवैधानिक सलाहकार, एक थे आपके पास किसके मन में ये विचार आया था, तो आपके पास विचार तो एम एन रॉय के मन में आया था। संविधानिक सलाहकार नियुक्त किए गए थे बी एन रॉय। ठीक है, तो ऑप्शन डी यहाँ पे राइट होगा इसका, B N Roy. Harmandir Sahib eight percent का आपके हरमंदिर साहिब ये आपके पास क्या है, गोल्डन टेम्पल आपके पास है। कहाँ पे? अमृतसर में जो गोल्डन टेम्पल है इसी को आपके हरमंदिर साहिब भी कहा जाता है। तो आपने इसमें परेशान नहीं होना। इसमें प्रश्न पूछा गया है कि किसने इसका जो निर्माण किया था, तो गुरु अर्जुन देव द्वारा इसका निर्माण किया गया था। अब प्रश्न आपके लिए है कि हरमंदिर साहिब के बाहर जो जलाशय है उसका निर्माण किसने करवाया था, अमृत शहर की जो स्थापना है वो किसने की थी, किस सिख गुरु ने अमृत शहर बसाया था, पहला प्रश्न। किसने जलाशय का निर्माण कराया, दूसरा प्रश्न। और हरमंदिर साहिब गोल्डन टेम्पल का निर्माण ये तो मैंने आपको बता ही दिया, गुरु अर्जुन देव आपके पास सिखों के जो पांचवें गुरु थे। इंपॉर्टेंट फैक्ट आपके साथ साथ लेकर चलेंगे। बाबर ने पानीपत का जो पहला युद्ध है किसके साथ लड़ा, तो ये तो बताने की जरूरत है नहीं। बाबर का जो पहला युद्ध आपके पास है इनमें से तो ऑप्शन है ही नहीं कोई, तो अब क्या इसमें लगाए, तो ऑप्शन इसमें डी आप लगा लीजिए। तो बाबर ने पहला युद्ध आपके पास किसके साथ लड़ा था, ऑप्शन आपके पास यहाँ पे दिया ही नहीं गया है, तो आप बता दीजिए किसके साथ लड़ा गया था। तो पानीपत का पहला युद्ध 1526 में आपके पास देखने को मिलता है, ये तो पता आपको होना ही चाहिए। ठीक है, नहीं पता है बाबर का तो इब्राहिम लोदी के साथ हुआ था, लिख लेना, कोई स्टूडेंट कष्ट करेंगे नहीं। बगदाद के खलीफा से मान्यता प्राप्त करने वाला पहला मुस्लिम शासक, तो पहला मुस्लिम शासक कौन था जिसने खलीफा की आपकी उपाधि ली थी? आपके पास इल्तुतमिश जो आपके पास कुतुबुद्दीन आपके पास देखने को मिलता है। ठीक है, तो ये इंपॉर्टेंट है।
इल्तुतमिश कुतुबुद्दीन, तो ये पूरा नाम आपके पास है। कुतुबुद्दीन ऐबक अलग है, कुतुबुद्दीन बख्तियार अलग है, कुतुबुद्दीन खाजी अलग है, तो यहाँ पे इल्तुतमिश आपके पास यहाँ पे राइट हो जाएगा। आगे चलेंगे, आपके पास अढ़ाई दिन का झोपड़ा किसने बनाया, ये भी बहुत बार प्रश्न बनता है, दिल्ली सल्तनत से क्वेश्चन आपके बन जाते हैं। तो कुतुबुद्दीन ऐबक द्वारा बनाया गया था अढ़ाई दिन का, कई जगह इसको ढाई दिन का झोपड़ा भी कहा जाता है, एक ही बात है दोनों। कुतुब मीनार का जो निर्माण है स्टार्ट इसने किया था कुतुबुद्दीन ऐबक ने, हालांकि कंप्लीट आपके पास इल्तुतमिश द्वारा इसको किया गया था। संविधान की किस अनुसूची में नगर पालिका की जो शक्तियां हैं, प्राधिकार और जिम्मेदारियों का उल्लेख आपके पास देखने को मिलता है। नगर पालिकाओं की शक्तियों प्राधिकार की जो बात की गई है किसमें देखने को मिलता है? आपके पास जो ऑप्शन दिए गए हैं, ऑप्शन आपके पास जो यहाँ पे किसके अंदर देखने को मिलेगा, अनुसूची की बात की गई है तो बारहवीं अनुसूची आपके पास नगर पालिका से संबंधित है। ऑप्शन जो बी था बिल्कुल आपके पास यहाँ पे ठीक हो जाना था। भारतीय संविधान के किस भाग में राजभाषा का उल्लेख है? भारतीय संविधान के किस भाग के अंदर राजभाषा आपके देखने को मिलेगी? राजभाषा वही वाली जो आपके पास कितनी भाषाओं को मान्यता प्राप्त है वो राजभाषा वाला ही है। अब भाग की बात की गई कि किस भाग में एक्चुअल में आएगा, तो भाग आपके पास दिए गए पंद्रह, दस, ग्यारह और सत्रह। भाग सत्रह में आपके पास राजभाषा का उल्लेख देखने को मिलता है, तो ऑप्शन आपके पास जो यहाँ पे डी दिया गया था ये बिल्कुल यहाँ पे ठीक हो जाना था। आगे चलेंगे, विश्व का सबसे बड़ा और गहरा महासागर आपकी कौन सा है? तो विश्व का सबसे बड़ा भी है और गहरा भी है, कौन सा महासागर है? तो गहरे की बात की जाए तो अगर आपको एक चीज़ भी इनमें से पता है तो आप लगा सकते हैं। यहाँ पे दो क्लू गए, एक सबसे बड़ा पूछा गया और सबसे गहरा, तो प्रशांत महासागर है। प्रशांत महासागर में कौन सी जगह है जो सबसे गहरी है, ये भी प्रश्न बनता है। कीजिए जरा कमेंट सेक्शन में कमेंट कीजिए, हालांकि HP TET में इतना नहीं जाया जाएगा। चलिए नेक्स्ट आपके देख लेंगे। नेक्स्ट आपके पास यहाँ पे देखने को मिलेगा भारत का बिस्मार्क किसे कहा जाता है। बहुत बार प्रश्न पूछा गया है भारत का बिस्मार्क, रिपीटेड क्वेश्चन है। भारत का बिस्मार्क आपके इनमें से किसे कहा जाता है? तो आपके पास भारत का जो बिस्मार्क है वो आपके पास सरदार वल्लभ भाई पटेल, इन्हीं को लौह पुरुष भी कहा जाता है, तो पता होना चाहिए आपको। सरदार वल्लभ भाई पटेल ऑप्शन जो फर्स्ट था बिल्कुल आपके पास ठीक था। हिमाचल के किस राजा को अजान बाहु के नाम से, अजान बाहु का मतलब होता है जिसकी जो बाजुआं हैं वो आपके पास घुटनों तक चली जाती हैं, तो अजान बाहु के नाम से किसे जाना जाता है? बहुत बार प्रश्न आपके देखने को मिलता है। राजा केहरी सिंह को ऑप्शन जो फर्स्ट यहाँ पे दिया गया था ये आपके पास यहाँ पे सही था। हिमाचल प्रदेश जो है किस वर्ष संघ शासित प्रदेश बना? तो ये भी मैंने आपको बातों बातों में बता ही दिया था कि कब आपके बना। तो आपके पास पार्ट सी जो आपके पास देखने को मिला ये 1956 तक आपके पास पार्ट सी रहा। तो 1960 1971 तक की अगर मैं बात करूं तो यहाँ पे आपके पास ये संघ शासित प्रदेश आपके रहता है 1956 से लेकर 71 तक। मुख्य आयुक्त 1951 तक आपके रहा, ठीक है, 1951 तक मुख्य आयुक्त रहा था। उसके बाद आपके पास 1956 तक पार्ट सी के रूप में आपके देखने को मिलता है।
आगे चलेंगे आपके पास उदयपुर का प्राचीन नाम। प्राचीन नाम भी पूछ लिए जाते हैं, हिमाचल प्रदेश में बहुत से स्थान ऐसे हैं कि आपके प्राचीन नाम किसका क्या है। तो उदयपुर का जो प्राचीन नाम है इसमें से क्या था? किरग्राम किसका था, कुल्लूत किसका था, धमेरी किसका था? धमेरी नूरपुर का था, कुल्लूत कुल्लू का था, किरग्राम आपके पास बैजनाथ का देखने को मिलता है। यहाँ पे क्या पूछा गया है? उदयपुर। तो उदयपुर में एक ही तो ऑप्शन आपके बच गया है, मार्कुल। तो मार्कुल जो आपके पास प्राचीन नाम है ये किसका देखने को मिलता है? उदयपुर का आपके पास यहाँ पे देखने को मिलता है। आज का अंतिम प्रश्न और आपकी जान में जान यहाँ पे आई होगी। प्रश्न आपके पास क्या है, इनमें से किस वेद को कर्मकांडी वेद कहा जाता है? तो यहाँ पे प्रश्न थोड़ा सा अटपटा है, आपके टाइपिंग मिस्टेक है। इनमें से किस वेद को जो है कर्मकांडी वेद आपके पास कहा जाता है? तो कर्मकांडी वेद इसमें से अथर्ववेद हो गया, ऋग्वेद, यजुर्वेद, सामवेद। सिंपल सा है, जिसमें कर्मकांड की बात की गई, यज्ञ संबंधी जो नियम और विधियों का जो संकलन है वो यजुर्वेद में आपके पास देखने को मिलता है। तो इसके अकॉर्डिंग आपके पास क्या हो जाना था, इसके अकॉर्डिंग आपके पास यहाँ पे जो राइट हो जाना था ऑप्शन जो सी दिया गया था यजुर्वेद आपके पास यहाँ पे इंपॉर्टेंट है। एक प्रश्न शायद इसके अलावा और बच गया है। हाँ, एक और प्रश्न आपके पास, अंतिम प्रश्न आपके पास ये रहेगा, किस मुगल शासक के काल को स्थापत्य कला का स्वर्णयुग आपके पास कहा जाता है? ऑप्शन आपके पास दिए गए हैं, औरंगजेब आपके पास, शाहजहां है, जहांगीर है, अकबर है। एक चीज़ और है, औरंगजेब का मकबरा कहाँ है पता होना चाहिए, शाहजहां का मकबरा, जहांगीर का मकबरा, अकबर का मकबरा, ये मकबरे आपके पास पता होना चाहिए। अलग से मैंने वीडियो आपकी डाली है, उसको जाकर आप देख लेना। फिलहाल हम बात करेंगे यहाँ पे किस मुगल शासक के काल को स्थापत्य कला का जो है स्वर्ण युग आपके पास कहा जाता है। स्थापत्य कला समझते हो, स्थापत्य कला, ठीक है, जिसमें आपके पास कलाकारी, चित्रकारी वगैरह, जो मूर्ति आपके पास है, मूर्ति काल भी समझ सकते हैं, इस मूर्तियाँ वगैरह का जो निर्माण है, ये सारी चीज़ें आपके डेवलप हुई। तो कला से संबंधित जितना था ये आपके पास शाहजहाँ के समय की बात है। तो ऑप्शन जो यहाँ पे बी दिया गया था शाहजहाँ आपके पास यहाँ पे राइट हो जाना था, ठीक है। बाकी तो आपके पास ये ऑनलाइन क्लासेस वाले हैं कि आपके पास क्या क्या चीज़ें हैं, और तो इसमें आपके पास कोई इफेक्ट आपके रहा नहीं है। अब बता देना कि आपके लिए कितना हेल्पफुल रहा ये टेस्ट। बाकी के जितने पाँच मॉक टेस्ट और हैं, अगर आपको लगेगा कि इस मेथड से आपको ज़्यादा अंडरस्टैंड हो रहा है और ज़्यादा हेल्प आपको मिल रही है एग्जाम के लिए, तो कमेंट सेक्शन में कमेंट कीजिएगा कि इस तरह के आपको और भी प्रोवाइड किए जाएंगे जब तक आपका एग्जाम होता है। बाकी एक रिक्वेस्ट है, अपने दोस्तों के साथ वीडियो को जरूर शेयर कीजिएगा। बाकी मिलते हैं अगली क्लास में। आप सभी का मेरे साथ बने रहने के लिए तहे दिल से बहुत बहुत धन्यवाद।